नमस्कार दोस्तों, waytolearnGK में बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो आज का हमारा टॉपिक है हिमाचल प्रदेश का इतिहास। तो हिमाचल प्रदेश के इतिहास को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बेसिक जानकारी देना चाहता हूँ, ताकि जो नए व्यूअर हमारे साथ जुड़े हैं उनके लिए भी ये ईजी हो सके ये टॉपिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सीक्वेंस वाइज पढ़ेंगे हम, आराम से पढ़ेंगे और इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट ही हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश के इतिहास की या भारत के इतिहास की, तो पढ़ने के लिहाज से तीन भागों में बांटा गया है इतिहास को। प्राचीन इतिहास, जिसका टाइम पीरियड था 25 लाख बीसी से 800 ईस्वी तक। दूसरा मध्यकालीन इतिहास 800 से लेकर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक, और आधुनिक इतिहास अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का। तीन भागों में इतिहास को बांटा गया है। तो ये जो सबसे पहले शब्द आ रहा है बीसी या एडी, इसको समझना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें ये इतिहास का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो सके। तो अब मैं आपको बताता हूँ बीसी और एडी के बारे में। बीसी को ही बीसीई या एडी को ही सी कहा जाता है। तो जैसे आपके दादा या दादी ने आपको कहानी सुनाई होगी कि बहुत साल पहले एक राजा हुआ करता था, एक रानी हुआ करती थी। तो बहुत साल जो है उसको ही रेफरेंस मानते हुए या मिडिल पॉइंट मानते हुए यहाँ पे रख लिया गया, या मिडिल पॉइंट ईसा मसीह के जन्म को माना गया। ईसा मसीह के जन्म के बाद का जो काल माना गया वो ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से चल रहा है, और ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग अब जो ईयर चल रहा है 2022 चल रहा है। ईसा मसीह के जन्म से पहले का जो काल था वो था बिफोर क्राइस्ट। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता की अगर बात की जाए तो ईसा मसीह के जन्म से 2400 साल पहले से लेके 1700 साल तक था ये काल। और अब का जो काल चल रहा है वो ईसा मसीह के जन्म के बाद का 2022 चल रहा है। अगर ये मिडिल पॉइंट नहीं होता तो हम सिंधु घाटी सभ्यता के लिए कहते कि आज से लगभग 4400 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता हुआ करती थी। लेकिन अब ये मिडिल पॉइंट आ गया है वर्थ ऑफ जीसस का, तो इसको हम कह सकते हैं कि 2400 बीसी पहले, मतलब बिफोर क्राइस्ट या बिफोर कॉमन एरा, सेम है दोनों। और एडी की अगर बात की जाए तो एडी की फुल फॉर्म जो होती है वो होती है एनो डोमिनी होती है। और एनो डोमिनी जो है, है ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है in the year of Lord, और इसको ही सीई या कॉमन एरा भी कहा जाता है। अब मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। तो इसका एग्जाम्पल है India got independence in AD 1947।
या 1947 सी। तो इनको लिखने का जो तरीका है, एडी को पहले लिखा जाएगा ईयर से पहले, और सी को जो लिखा जाएगा ईयर के बाद लिखा जाएगा। अगर मैं आपको बीसी का अगर एग्जांपल बताऊं तो जैसे वर्थ ऑफ महात्मा बुद्धा पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था, या बीसीई ये कॉमन है, ये लास्ट में लिखा जाएगा, ईयर के बाद में लिखा जाएगा। तो आई होप आपको ये बीसी और एडी का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। जैसा कि मैंने पहले बताया कि इतिहास के तीन भाग हैं, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक इतिहास। अब हम बात करते हैं प्राचीन इतिहास के बारे में। तो प्राचीन इतिहास का टाइम पीरियड काफ़ी लंबा था, तो इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से? तो इनको बांटा गया स्रोतों के आधार पे, क्योंकि इतिहास में कोई भी अगर कहानी है स्रोतों के साथ पुष्टि नहीं होती है तो वो सिर्फ कहानी है। अगर स्रोतों के साथ पुष्टि हो जाती है तभी वो इतिहास कहलाएगी। तो प्राचीन भारत के इतिहास के स्रोतों के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। तो प्रागैतिहासिक काल कौन सा था? तो इसमें जो है लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं या मनुष्य को इसमें लिखने की जानकारी शायद नहीं थी। इसमें सिर्फ हमें पुरातत्विक साक्ष्य ही मिले हैं। और इसका जो टाइम पीरियड था 25 लाख बीसी से लेके 1000 बीसी तक था और इसको पाषाण काल भी कहा जाता है। दूसरा हम बात करें आद्य ऐतिहासिक काल, तो आद्य ऐतिहासिक काल इसमें लिखित साक्ष्य तो है लेकिन उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है और पुरातात्विक साक्ष्य भी हैं। जैसे हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो इनकी जो लिपि है अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। ऐतिहासिक काल की बात करें तो इसमें पुरातात्विक साक्ष्य भी हैं और लिखित साक्ष्य भी हैं। जैसे वैदिक सभ्यता 1500 बीसी से या इससे आगे हमारे पास पुरातात्विक साक्ष्य भी हैं और लिखित साक्ष्य भी हैं और लिखित साक्ष्यों को पढ़ा भी जा चुका है। अब पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा पाषाण का काल का जो टाइम पीरियड था 25 लाख से लेके दस हज़ार बीसी तक का था। मध्य पाषाण काल जो था एक दस हज़ार बीसी से लेके चार हज़ार बीसी तक का था। नव पाषाण काल का जो टाइम पीरियड था चार हज़ार से लेके एक हज़ार बीसी तक का था। तो ये लगभग दोनों साथ साथ चल रहे थे। अब हम बात करते हैं पाषाण काल की। तो पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा गया है। अब आप यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, प्राचीन इतिहास को भी तीन भागों में बांटा गया है और पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा गया है। तो आपको नोट्स बनाने हैं या वीडियो को रिपीट करके दोबारा देखना है, तब आपको ये क्लियर हो जाएगा। अब मैंने काल तो इसका डिस्कस कर ही लिया। अब बात करते हैं खोज के बारे में। तो पूरा पाषाण काल में आग की जो खोज हुई थी, लेकिन आग का प्रयोग जो शुरू हुआ था वो हुआ था मध्य पाषाण काल में। नवपाषाण काल में हुआ था पहिए की खोज हुई थी।
पूरा पाषाण काल में मनुष्य कैसा हुआ करता था? तो शिकारी हुआ करता था और खाद्य संग्राहक हुआ करता था। मतलब शिकार पे निर्भर करता था, जहाँ पे शिकार मिलता था वहीं पे मूव कर जाते थे इंसान। मध्य पाषाण काल में भी शिकारी और खाद्य संग्राहक हुआ करते थे, लेकिन पशुपालन की शुरुआत हो चुकी थी मध्य पाषाण काल में। और सबसे पहला पालतू जानवर किसे बनाया गया? तो कुत्ते को बनाया गया। नवपाषाण काल में कृषि और पशुपालन की शुरुआत हो चुकी थी और जब कृषि की शुरुआत हो चुकी थी तो कृषि करने के लिए वहाँ पे मनुष्य को स्थायी निवास भी करना पड़ता था, क्योंकि फसल जब बोते थे तो तीन चार महीने उस फसल को लेने के लिए लग जाते थे, तो इसलिए स्थायी निवास के लक्षण पाए जाते थे नवपाषाण काल में। औजारों की बात करें तो पूरा पाषाण काल में क्वार्ट्जाइट और सर्क ब्लेड के हुआ करते थे। मध्य पाषाण काल में माइक्रोलिथ और सूक्ष्म पत्थर से बने होते थे। नवपाषाण काल में हड्डियों तथा स्लेट से बने होते थे। और मानव द्वारा सबसे पहले प्रयोग किए जाने वाला औजार कौन सा था? तो ये था कुल्हाड़ी। होमोसेपियंस का अर्थ पूछा जाता है तो एक ज्ञानी मानव, और इसका विकास हुआ था दस हज़ार बीसी में। तो यहाँ तक जो मैंने आपको इतिहास के बारे में बेसिक जानकारी दी, इससे आपको इतिहास को समझना और पढ़ना बहुत ही इजी हो जाएगा। अब मैं आपको बताने वाला हूँ हिमाचल प्रदेश के प्राचीन इतिहास में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो हिमाचल प्रदेश के इतिहास के स्रोतों को हम पढ़ेंगे, फिर स्रोतों से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न हम पढ़ेंगे, फिर आद्य ऐतिहासिक काल पढ़ेंगे और सिंधु घाटी सभ्यता के समय जो हिमाचल के निवासी थे उनको हम पढ़ने वाले हैं। इसके बाद प्राचीन देवता कौन-कौन से थे हिमाचल में उनको पढ़ेंगे। फिर आर्य और हिमाचल के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सांबर और दिवोदास के युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। फिर वैदिक काल पढ़ेंगे हम, उसमें वैदिक आर्य और वैदिक ऋषियों के बारे में पढ़ेंगे। फिर महाभारत और हिमाचल के समय चार प्राचीन जनपदों के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम मौर्य पूर्व पढ़ेंगे, मौर्य काल पढ़ेंगे और मौर्योत्तर काल पढ़ेंगे। मौर्य पूर्व का मतलब मौर्य काल से पहले का काल जिसमें सिकंदर का आक्रमण हुआ था, या मौर्य काल में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के बारे में पढ़ेंगे। और मौर्योत्तर मतलब मौर्य काल के बाद का काल शुंग और कुषाण वंश के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे गुप्त काल के बारे में और गुप्तोत्तर काल मतलब गुप्तों के बाद का जो काल था उसको पढ़ेंगे। जैसे गुप्त काल में पढ़ेंगे चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में, और गुप्तोत्तर काल में पढ़ेंगे हम हूणों के बारे में और हर्षवर्धन के बारे में। तो नेक्स्ट वीडियो में हमें हम स्टार्ट करेंगे हिमाचल प्रदेश का प्राचीन इतिहास। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत और नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, हिमाचल प्रदेश के इतिहास की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ेंगे प्राचीन इतिहास के बारे में। तो इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको बेसिक इतिहास के बारे में बताया था कि कैसे इतिहास को पढ़ें या इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है, जैसे प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक में बांटा गया है। फिर मैंने आपको बताया था बीसी और एडी में डिफरेंस। उसके बाद मैंने बताया था प्राचीन भारत इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, जैसे प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक काल में। प्रागैतिहासिक काल को भी तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण में। उसके बाद मैंने सिलेबस बताया कि हिमाचल प्रदेश के प्राचीन इतिहास का सिलेबस क्या है, क्या-क्या पढ़ेंगे हम इसमें। तो ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी उसमें। तो आज मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ प्राचीन इतिहास के बारे में, और इसमें हम पढ़ने वाले हैं हिमाचल प्रदेश के इतिहास के स्रोत। क्योंकि अगर हम कोई कहानी सुनते हैं और स्रोतों के साथ उसकी पुष्टि नहीं होती है तो मात्र कहानी ही कहलाएगी, पर अगर एक कहानी की स्रोतों के साथ पुष्टि हो जाती है तो वो इतिहास बन जाती है। तो हिमाचल के इतिहास को जानने के हमारे पास प्रमुख स्रोत जो हैं वो हैं साहित्य हैं, सिक्के हैं, शिलालेख हैं, भवन हैं, वंशावली हैं और यात्रा वृत्तांत हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साहित्य से। तो हिमाचल के इतिहास को जानने के लिए ये हमारे पास प्रमुख साहित्यिक स्रोत हैं। सबसे पहले बात की जाए पुराण की, तो पुराणों में विष्णु पुराण, मार्कंडेय पुराण और स्कंद पुराण है। रामायण, महाभारत और ऋग्वेद में भी हिमाचल का उल्लेख मिलता है। पाणिनि की अष्टाध्यायी और बृहत संहिता में भी, कालिदास की रघुवंश में और विशाखदत्त की मुद्रा राक्षस में, कल्हण की राजतरंगिणी में। राजतरंगिणी में तो वैसे कश्मीर का इतिहास है, पर हिमाचल के भी कुछ पार्ट को इसमें बताया गया है। इसकी जो रचना थी ग्यारह सौ उनचास से ग्यारह सौ पचास में कल्हण ने की थी। अब बात करें तारीख ए फिरोज शाही या तारीख ए फरिश्ता की, तो इन दोनों में फिरोज शाह तुगलक के नगरकोट किले पर हमले की जानकारी हमें मिलती है। और इन्होंने कब आक्रमण किया था? तेरह सौ इकसठ में। अब तुजुक ए जहांगीरी में हमें जानकारी प्राप्त होती है जहांगीर के कांगड़ा आक्रमण की। तो इन्होंने कांगड़ा पे आक्रमण किया था सोलह सौ पंद्रह में। और इन्होंने किसको भेजा था कांगड़ा पर आक्रमण करने के लिए? तो पंजाब के गवर्नर मुर्तजा खान को। लेकिन मुर्तजा खान यहाँ पे जीत नहीं पाया था तथा युद्ध में इसकी मृत्यु हो गई थी। इसके बाद जो था जहांगीर ने सोलह सौ बीस में नूरपुर के राजा जगत सिंह के सहयोग से कांगड़ा किले पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था।
अब बात करते हैं तुजुक ए तैमूरी में। तो इसमें तैमूर लंग ने शिवालिक पर आक्रमण किया था तेरह सौ अट्ठानवे में, तो इसकी जानकारी हमें तुजुक ए तैमूरी से मिलती है। तो दूसरे नंबर पे बात करते हैं हम सिक्कों के बारे में। तो सिक्के जो है हिमाचल प्रदेश के इतिहास को जानने का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में सिक्कों की खोज का काम जो था राज्य संग्रहालय की स्थापना के बाद गति पकड़ने लगा था। और राज्य संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। दूसरे नंबर पे भूरी सिंह म्यूजियम, ये जो है हिमाचल का सबसे पुराना म्यूजियम है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ आठ में। तो भूरी सिंह म्यूजियम और राज्य संग्रहालय शिमला में त्रिगर्त, औदुम्बर, कुलूत और कुलिंद राजवंशों के सिक्के रखे गए हैं। चंबा से जो हैं दसवीं सदी में चकली तांबे के सिक्के मिले हैं। अर्की से जो मिले हैं बारह सिक्के मिले हैं, जो कि स्टेट म्यूजियम शिमला में रखे गए हैं। अपोलोडोरस के इक्कीस सिक्के कहाँ से मिले हैं? टंपा मेवा गांव से। और ये गांव कहाँ पे पड़ता है? हमीरपुर में पड़ता है। तो आपने ऐसे याद रखना है कि अर्की से मिले हैं बारह, एक और दो। अपोलोडोरस के सिक्के मिले हैं हमीरपुर से, टंपा मेवा गांव से, तो दो और एक, नंबर एक इंटरचेंज करना है आपने। इंडो ग्रीक के सिक्के कहाँ से मिले हैं? तो चंबा के लचोड़ी और सरोल से मिले हैं। त्रिशूल और बैल का चित्र औदुम्बर के सिक्कों पर अंकित है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि औदुम्बर के सिक्कों पर किसका चित्र अंकित था? तो त्रिशूल और बैल का। तो राजा बिरियास का पहली सदी का सबसे पुराना सिक्का कहाँ से मिला है? तो ये मिला है कुल्लू से। अब हम बात करते हैं शिलालेख, अभिलेख और ताम्रपत्र की। तो शिलालेख जो थे ये सिर्फ चट्टानों में लिखे जाते थे। अभिलेख जो थे ये तांबे, लोहा, लकड़ी और पत्थर आदि में लिखे जाते थे। ताम्रपत्र जैसे नाम से पता चल रहा है ये तांबे की प्लेटों में लिखे जाते थे। बात करें पथियार और कनिहार के अभिलेख कहाँ से मिले हैं? तो ये मिले हैं कांगड़ा से। और कौन सी लिपि में ये लिखे गए थे? तो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि में ये लिखे गए थे। हाटकोटी में सुनपुर की गुफा के शिलालेख मिले हैं। मंडी के सलोणु के शिलालेख मिले हैं। इसमें जो है हिमाचल प्रदेश के प्राचीन समय की सामाजिक और आर्थिक जानकारी हमें मिलती है। अशोक के शिलालेख कहाँ से मिले हैं? तो टोंस और यमुना नदी के संगम पर कालसी से मिले हैं और ये उत्तराखंड में पड़ता है और जौनसार बाबर क्षेत्र में ये पड़ता है। अब भूरी सिंह म्यूजियम में जो है चंबा से प्राप्त छत्तीस अभिलेखों को रखा गया है। और ये अभिलेख किस लिपि में लिखे गए थे? तो शारदा और टांकरी लिपि में लिखे गए थे।
कुल्लू के सलारू अभिलेखों से हमें किस काल की जानकारी मिलती है? तो गुप्त काल की जानकारी मिलती है। निरमंड में जो है सातवीं शताब्दी का महासामंत समुद्र सेन का ताम्रपत्र मिला है। तो ऐसा पूछा जाता है कि निरमंड से जो ताम्रपत्र मिला है उसमें से किसकी जानकारी मिलती है? तो समुद्र सेन की जानकारी मिलती है। चंबा से हमें जो है 150 से भी अधिक ताम्रपत्र मिले हैं। अब हम बात करते हैं भवनों की। तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा से कांगड़ा किला मिला है, यहाँ से हमें हिमाचल प्रदेश के प्राचीन समय की जानकारी मिलती है। भरमौर में मंदिर है, वहाँ से भी, सिरमौर ताल के भगनाबेस, कामरू और नगर से भी, और ताबो के कीमट से, बौद्ध विहार के भवनों से प्राचीन हिमाचल इतिहास की जो हमें जानकारी प्राप्त होती है। अब बात करते हैं हम वंशावलियों की। तो वंशावलियों से भी हिमाचल प्रदेश के इतिहास की जानकारी मिलती है। वंशावलियों से हमारा मतलब है कि किस राजा के बाद कौन सा राजा आया था। तो वंशावलियों पर सर्वप्रथम जो काम किया था वो मूरक्राफ्ट ने 1820 से लेकर 1822 तक किया था और इन्होंने जो खोजी थी कांगड़ा के राजाओं की वंशावलियाँ खोजी थी। तो मूरक्राफ्ट से याद रखना है कि इन्होंने कांगड़ा के राजाओं की वंशावलियाँ खोजी थी। कैप्टन हारकोर्ट ने अठारह सौ उनहत्तर से इकहत्तर तक कुल्लू की वंशावलियाँ खोजी थी, कैप्टन हारकोर्ट ने कुल्लू की। और बाद में कनिंघम ने जो है कांगड़ा, चंबा, मंडी, सुकेत और नूरपुर के राजघरानों की वंशावलियाँ खोजी थी। तो आपने तीन नाम ही याद रखने हैं। मूरक्राफ्ट ने सबसे पहले कांगड़ा की, उसके बाद कैप्टन हारकोर्ट आए, उसके बाद कनिंघम ने दोबारा कांगड़ा, चंबा, मंडी, सुकेत और नूरपुर राजघरानों की वंशावलियाँ खोजी थी। अब हम बात करते हैं यात्रा वृत्तांत के बारे में। तो प्राचीन काल में कुछ विदेशी यात्री या कुछ विदेशी विद्वान भारत में आए और उन्होंने अपनी यात्रा के दौरान जो यहाँ पे देखा उन्होंने अपनी पुस्तकों में लिख दिया। तो सबसे पुराना जो विवरण मिलता है हिमाचल के बारे में वो मिलता है टोलमी का, और इन्होंने अपनी पुस्तक में जो वर्णन किया था कुलिंदों का वर्णन किया था। फिर दूसरे नंबर पे चीनी यात्री हेनसांग आए थे 630 से लेके 644 में, कहीं कहीं 629 भी होता है, और ये आए थे हर्षवर्धन के शासनकाल में। तो ह से हर्षवर्धन और ह से हेनसांग। और इसी दौरान इन्होंने कुल्लू और त्रिगत की भी यात्रा की थी। ये भी पूछा जाता है कि चंद्रताल झील को लोहित सरोवर किसने कहा था, तो इसी हेनसांग ने कहा था।
अब बात करते हैं अलबरूनी की, तो 1030 में ये मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आए थे। थॉमस कोरियार्ड और फिलियम विलियम फिंच ने जहांगीर के समय जो है हिमाचल प्रदेश की यात्रा की थी। फोस्टर ने सत्रह सौ तिरासी और विलियम मूरक्राफ्ट ने 1820 से लेकर 1822 तक ये भारत में रहे और कांगड़ा के राजघरानों की वंशावलियाँ भी इन्होंने प्राप्त की और हिमाचल के बारे में जानकारी दी। मेजर आर्चर ने अठारह सौ उनतीस के यात्रा वृत्तांतों में जो है हमें हिमालय की जानकारी मिलती है या हिमाचल की जानकारी हमें प्राप्त होती है। अब हम बात करते हैं पुरापाषाणकालीन स्रोत के बारे में। तो पुरापाषाण काल का जो टाइम पीरियड था 25 लाख बीसी से लेके दस हज़ार बीसी तक का था। तो 1951 में सतलुज की सहायक नदी सिरसा के दाईं ओर नालागढ़ में ओलाफ प्रूफर के पत्थरों से बने औजार मिले हैं, जैसे कि खुरपे आदि। और बीबी लाल ने 1955 में गुलेर, देहरा, ढलियारा और कांगड़ा से आदि सोहन प्रकार के बहत्तर पत्थरों के उपकरण के नमूने जो हैं प्राप्त किए हैं। और इनमें से जो प्रमुख है चौपर, हस्तकुठार और बेदनी हैं। डॉक्टर जी सी महापात्रा ने भी 1955 में ही सिरसा नदी घाटी और कांगड़ा के उत्तर पाषाण काल के पत्थरों से बने औजारों के अवशेष प्राप्त किए हैं। तो ये दो नाम याद रखने हैं और 1955 आपने याद रखना है। तो 1974 में सिरमौर की मार्कंडेय नदी के सुकेती क्षेत्र में इस अवधि के अवशेष प्राप्त हुए हैं और सुकेती फॉसिल पार्क भी है सिरमौर में। और ऐसा कहा जाता है कि यहीं पे सिरमौर में सिरमौर में मार्कंडेय नदी के सुकेती क्षेत्र में ही डायनासोर के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। तो अब हम लगाते हैं क्वेश्चन आंसर टेस्ट जो अभी तक हमने पढ़ा, और ये क्वेश्चन जो हैं प्रीवियस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास, पठियार और कनिहारा शिलालेख में किसने पुनः बदलाव किए थे? तो ये किए थे स्टेन कोन ने। दूसरा है, औदुम्बर के सिक्कों पे किसके चित्र अंकित मिले हैं? तो त्रिशूल और बैल के। किस स्थान पर ऐसी मूर्तियां चट्टानें चट्टानों पर अंकित है जिससे यह सिद्ध होता है कि आदिवासी कोल जाति के लोग हिमाचल प्रदेश में बस गए थे? तो कुमायूं के चंद्रेश्वर चट्टानों से। हिमाचल प्रदेश के पटियारा और कनिहारा शिलालेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो ये लिखे गए हैं ब्राह्मी और खरोष्ठ लिपि में। ताबो गांव में बरसों पुरानी मम्मी किस वर्ष प्राप्त हुई है? तो ये हुई है उन्नीस सौ सड़सठ में। और ये जो है 550 साल पुरानी है और ये एक बौद्ध भिक्षु की है। और ऐसा माना जाता है कि इसकी जो इस मम्मी की जो नाखून और बाल हैं ये हर साल बढ़ते रहते हैं।
हिमाचल प्रदेश में मानव के आरंभिक पहचान योग्य अवशेष कब प्राप्त किए गए? तो 1955 में प्राप्त किए गए। पत्थर के हथियार किस वर्ष खोजे गए? तो 1955 में बीबी लाल और जीसी महापात्रा के द्वारा। किसने कांगड़ा, नूरपुर, मंडी, सुकेत, चंबा और राजौरी के राजाओं की वंशावलियां प्राप्त की थी? तो अलेक्जेंडर कनिंघम ने। कुल्लू के राजाओं की वंशावलियों में बदलाव अठारह सौ उनहत्तर से इकहत्तर में के दौरान किसने किया था? तो कैप्टन हार्टकोर्ट ने किया था। पहाड़ी राज्यों की वंशावलियों की तरफ सबसे पहले ध्यान किसका आकर्षित हुआ? तो वो हुआ था विलियम मूरक्राफ्ट का। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल। नमस्कार दोस्तों, तो एंशिएंट हिस्ट्री की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पहुंच चुके हैं आद्य ऐतिहासिक काल या सिंधु घाटी सभ्यता के समय हिमाचल प्रदेश के निवासी। इससे पहले मैंने एक वीडियो और बनाई है, उसमें मैंने आपको बताया था हिमाचल प्रदेश के इतिहास के स्रोत और हिमाचल प्रदेश के इतिहास इतिहास के स्रोतों से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ आद्य ऐतिहासिक काल के इसमें हिमाचल प्रदेश के निवासी, फिर मैं प्राचीन देवताओं के बारे में बताऊंगा, उसके बाद वैदिक काल के बारे में बताऊंगा जिसमें वैदिक आर्य और वैदिक ऋषियों के बारे में बताऊंगा, फिर मैं ये जो सब कुछ पढ़ाया है इसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगाऊंगा जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अब मैं बताता हूँ आपको आद्य ऐतिहासिक काल या सिंधु घाटी सभ्यता के समय हिमाचल प्रदेश में चार जातियाँ निवास करती थी। कौन कौन सी? कोल, किरात, नाग और खस जाति। सबसे पहले बात करते हैं कोल जाति की। तो हिमाचल प्रदेश में बसने वाली सबसे पहली जाति जो थी वो थी कोल जाति, और इनको हिमाचल प्रदेश का प्राचीन व मूल निवासी भी कहा जाता है और इन्होंने ही नवपाषाण युगीन संस्कृति की नींव डाली थी। अब वर्तमान में बात की जाए तो कोली, हाली, डूम, चनाल, बाड़ी, इन जातियों के लोग जो हैं ये कोल जाति से ही संबंधित हैं। अब ये तो बात हो गई। अब इनका प्रमाण कहाँ से मिलता है ये हिमाचल प्रदेश में बसे थे? तो कुमायूं की चंद्रेश्वर घाटी की चट्टानों से यह प्रमाणित होता है कि हिमाचल प्रदेश में बसने वाली पहली जाति कोल थी। अब दूसरी जाति की बात करते हैं तो दूसरी जाति थी किरात। एग्जाम में ये पूछा जाता है कि पहली जाति कौन थी, दूसरी जाति कौन थी। तो दूसरी जाति थी किरात और ऋषि वशिष्ठ ने इन्हें शिषण देव कहा था, जिसका मतलब होता है लिंग की पूजा करने वाले। महाभारत में जो किरातों को हिमालय का निवासी बताया गया है।
और महाभारत या वन पर्व के अध्याय 140 में इनके निवास का वर्णन किया गया है। और किरातों को पहाड़ी तलहटी से ऊंचे पर्वतों की तरफ भगाने वाले कौन थे? तो ये थे खस। और खस जो थे आर्यों की ही एक जाति थी, या इनको आर्य ही माना जा सकता है। अब मनु ने भी किरातों का, या ऋषि मनु जो थे उन्होंने किरातों का वर्णन किया है। और कालिदास को तो आप जानते ही हैं, तो कालिदास ने रघुवंश में किन्नरों के नाम से इनका उल्लेख किया हुआ है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं नाग जाति की। तो इस जाति के लोग जो थे हिमालय की पहाड़ियों में हर जगह निवास करते थे। नाग ने हिमालय में नागराज्य स्थापित किया। और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि नागों की दस फीट की मूर्ति कहाँ पे है? तो मंडी के पंचभक्त शिव मंदिर में है ये। और तक्षक सभ्यता की मोहरों में नाग देवता को दिखाया गया है। महाभारत में अर्जुन ने जो है नागराजा बासुकी की अलोपी नामक कन्या से जो है गंधर्व विवाह किया था। और बासुकी नाग की पूजा जो है चंबा और कुल्लू में की जाती है। इसके बाद चौथी जाति थी खस। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आर्यों की तीसरी शाखा थी जो कि मध्य एशिया से कश्मीर होते हुए पूरे हिमालय में फैल गई और ये जो जाति कहलाई खस जाति कहलाई। तो रोहड़ू में खसदार खसकंडी नामक के गांव में इनके निवास का पता चलता है। तो इनके निवास का पता कहाँ से चलता है? तो रोहड़ू के खसदार और खसकंडी से। और इनका जो प्रसिद्ध त्यौहार है वो भुंडा उत्सव द्वारा, भुंडा उत्सव जो है वो है खसों द्वारा ही मनाया जाता है। और खसों में जो था बहुपति प्रथा थी, जो कि पांडवों ने भी बहुपति प्रथा को अपनाया था। अब ग्रियर्सन के अनुसार हिमालय की प्रथम परिचित इंडो आर्यन जाति कौन सी थी? तो वो थी खस जाति थी। और ये ग्रियर्सन कौन से कौन थे? तो जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन इनका पूरा नाम था। और इंडियन सिविल सर्विसेज के ये कर्मचारी थे। और बहुभाषावादी और आधुनिक भारत में भाषाओं का सर्वेक्षण करने वाले भाषा वैज्ञानिक भी ये थे। तो अब हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के प्राचीन देवताओं के बारे में। तो ये प्राचीन देवता थे शिव, शक्ति और नाग देवता। तो चलो सभी को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको शिव के बारे में बताता हूँ। तो हिमाचल के निवासियों द्वारा ऐसे देव की उपासना के प्रमाण मिले हैं जो कि शिव जी से मिलते हैं।
जैसे कि मणिमहेश, किन्नर कैलाश, महासु देवता का मंदिर। और हिमाचल प्रदेश का प्राचीनतम धर्म कौन सा है? तो शैव धर्म है। पशुपति देवता की पूजा के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता से मिले हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम शक्ति की। तो हिमाचल प्रदेश में शिव की उपासना के साथ साथ शक्ति पूजा भी की जाती थी। और पौराणिक काल में इसे दुर्गा, काली, अम्बा, पार्वती आदि नामों से जाना जाता था। अब बात करता हूँ मैं कुछ फेमस मंदिरों के बारे में, जैसे छतराड़ी में हो गया शक्ति देवी का मंदिर, भरमौर में लक्षणा देवी, ज्वालामुखी का मंदिर, कांगड़ा में जैसे ब्रजेश्वरी देवी, कुल्लू में हडिम्बा, बिलासपुर में नैना देवी, हाटकोटी में हटेश्वरी देवी और सराहन में भीमा काली देवी का मंदिर। नेक्स्ट जो है नाग देवता के बारे में आपको बताता हूँ। तो नाग देवता के अनेक मंदिर, मंदिरों एवं पूजा स्थलों के प्राचीन प्रमाण जो हैं हिमाचल प्रदेश से प्राप्त हुए हैं। अब हम बात करते हैं आर्यों और हिमाचल के बारे में। तो आर्यों की एक शाखा मध्य एशिया से होते हुए भारत में प्रवेश करती है। ये जो हैं वैदिक आर्य कहलाए। इतिहास में जितने भी विदेशी लोग या विदेशी आक्रमणकारी भारत में आए हैं तो वो मध्य एशिया की तरफ से या पश्चिम की तरफ से ही आए हैं, क्योंकि उत्तर में तो था विशाल हिमालय और दक्षिण में था हमारा विशाल समुद्री एरिया। तो वहाँ से आना कठिन था, मुश्किल था, उत्तर से भी आना बहुत कठिन था। तो जितने भी आक्रमणकारी आए हैं इतिहास में या जितने भी लोग आए हैं वो पश्चिमी साइड से ही आए हैं, जैसे मुग़ल हो गए, सिकंदर हो गए या और भी जितने भी इतिहास में आए हुए हैं। तो चलिए मैं आगे बताता हूँ। तो ये जो वैदिक आर्य लोग जो थे ये अपना पशुधन, देवता, गृहस्थी का सामान लेकर आए और सप्त सिंधु में प्रवेश किया। और ये सप्त सिंधु कहाँ पे है? पंजाब में है। और यहाँ पे इनको बसने में लगभग 400 वर्ष लग गए। तथा पंजाब से शिवालिक की ओर बढ़ने पे, जैसे पंजाब में तो बस गए, अब पंजाब से शिवालिक की ओर मतलब हिमाचल की ओर बढ़ने लगे। तो इनका सामना हुआ कोल, किरात और नाग जाति से, मतलब हिमाचल की तरफ बढ़ने लगे। तो हिमाचल प्रदेश में प्राचीन जातियाँ कौन सी थी? कोल, किरात और नाग जातियाँ, मैंने आपको पहले बताया। तो उनसे इनका सामना हुआ। अब दस्यु राजा जो था वो था सांबर। दस्यु मतलब कोल, कोल को ही पहले दस्यु कहा जाता था। तो कोलों का जो पहला राजा था, मतलब प्रमुख राजा था, वो था सांबर। और आर्यों का जो राजा था वो था दिवोदास। तो इनका युद्ध जो हुआ था 3000 से लेके 2500 बीसी में हुआ था। सांबर के पास जो थे यमुना नदी से ब्यास नदी के बीच में जो थे निन्यानवे किले थे।
तथा ऋग्वेद के अनुसार सांबर और दिवोदास के बीच जो युद्ध चला था वो चला था 40 वर्ष तक। अंत में दिवोदास ने बेरची उद्ब्रज या उद्ब्रज नामक स्थान पे सांबर का वध कर दिया था। और सांबर कौन था? तो कोल राजा था। मतलब आर्यों ने कोलों को हरा दिया। तो आर्यों ने कोल, किरात और नाग नाग जातियों को निचली घाटियों से खदेड़ के दुर्गम पहाड़ियों की ओर जाने के लिए बाध्य कर दिया। किसने कर दिया? आर्यों ने। ऋषि भारद्वाज जो थे अब ये आर्य राजा दिवोदास के प्रमुख सलाहकार थे। तो ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि दिवोदास के प्रमुख सलाहकार कौन थे? तो ये थे ऋषि भारद्वाज। अब इसके बाद जो आता है वैदिक काल आता है, और वैदिक काल का टाइम पीरियड क्या था? 1500 बीसी से लेके 600 बीसी तक। इससे पहले मैंने इंडिया की प्राचीन भारतीय इतिहास को पढ़ा दिया है, तो वो भी आप प्लेलिस्ट में वीडियो देख सकते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आ सके। तो वैदिक काल में हम वैदिक आर्यों के बारे में पढ़ेंगे और वैदिक ऋषियों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलो वैदिक काल के वैदिक आर्यों के बारे में पहले पढ़ाता हूँ आपको। तो वैदिक आर्यों के सबसे शक्तिशाली राजा ययाति ने सरस्वती नदी के किनारे अपने राज्य की नींव रखी थी और उसके बाद उसका पुत्र पुरु इस राज्य का शासक बना था। अब दशराज्ञ युद्ध जो हुआ था, ये युद्ध हुआ था रावी नदी के किनारे। कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि दशराज्ञ क्या है, तो ऑप्शन में दिया जाता है कि दस राजाओं का यज्ञ, तो ये दस राजाओं का युद्ध था, तो ये भी याद रखना आप, आपको। और ये कौन सी नदी के किनारे हुआ था? रावी। और रावी का संस्कृत नाम क्या था? इरावती था। और वैदिक नाम जो था पुरुषणी था। तो ऋग्वेद के अनुसार दिवोदास जो मैंने आर्य पहले आपको बताया, उसके पुत्र सुदास और दस आर्य तथा अनार्य राज्यों राजाओं के बीच ये यह युद्ध हुआ था। सुदास की सेना का नेतृत्व जो किया था उनके गुरु और मंत्री वशिष्ठ ने किया था, और पूर्व राजाओं की सेना का नेतृत्व जो किया था वो किया था विश्वामित्र ने। सुदास की सेना ने दस राजाओं या पूर्व राज्य की सेना को पराजित कर दिया था। तो इन दशराज्ञ युद्ध में विजयी कौन रहा था? तो दिवोदास जो आर्य मैंने आपको पहले बताया उसका पुत्र सुदास था। इसके बाद जो सुदास था ऋग्वैदिक काल का सबसे शक्तिशाली राजा बनता है। वैदिक काल का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो वो था ययाति। और ऋग्वैदिक काल का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो वो था सुदास। तो वैदिक काल और ऋग्वैदिक काल ये भी आपने याद रखना है।
अब मैं आपको वैदिक ऋषियों के बारे में बताता हूँ। तो मंडी को जो है मांडे ऋषि से जोड़ा जाता है, बिलासपुर को जो है व्यास ऋषि से जोड़ा जाता है, निरमंड को परशुराम से, मनाली को मनु ऋषि से, कुल्लू घाटी में स्थित वशिष्ठ कुंड को वशिष्ठ ऋषि से जोड़ा जाता है। अब नेक्स्ट बताता हूँ जमदग्नि ऋषि के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो जमदग्नि ऋषि की पत्नी का नाम क्या था? तो रेणुका था। और इनके पुत्र का नाम क्या था? तो परशुराम था। और जामलू देवता के रूप में मलाना गांव में इनको पूजा जाता है। तो किस देवता के रूप में? जामलू देवता के रूप में। किसको? जमदग्नि को। जैसे जमदग्नि जैसे जामलू। कहाँ पे पूजा जाता है? मलाना गांव में पूछा जा, पूजा जाता है। और इनका निवास स्थान क्या कहलाया? तो जामू का टिब्बा। तो ज से जमदग्नि, ज से जामलू और ज से जामू, ठीक है। और यह सिरमौर जिले के रेणुका के पास स्थित है। जैसे रेणुका झील भी है सिरमौर में, तो इन्हीं की पत्नी के नाम से ही पड़ी हुई है। परशुराम का मंदिर जो है रेणुका झील के पास ही है। और अगस्त्य ऋषि और गौतम ऋषियों ने भी रेणुका के आसपास ही अपने आश्रम बनाए थे, बाद में ये इधर उधर चले गए थे। तो अब मैं बताता हूँ आपको ऋषि परशुराम के बारे में। तो एक बार क्या हुआ था कि वैदिक आर्य आर्य राजा सहस्त्र अर्जुन जब रेणुका पहुँचे थे तो उनका स्वागत जमदग्नि ऋषि ने बहुत अच्छे तरीके से किया था। सहस्त्र अर्जुन ने जमदग्नि ऋषि से कामधेनु गाय की मांग की, जिससे ऋषि ने देने से मना कर दिया। तो इस पे जो है सहस्त्र अर्जुन क्रोधित हो उठे और जमदग्नि ऋषि के आश्रम को इन्होंने नष्ट कर दिया और इनकी सारी गायों को लूट के लेके चला गया। इसका, इस बात का पता जब परशुराम को चला तो परशुराम ने स्थानीय राजाओं तथा जातियों का संघ बना के सहस्त्र अर्जुन पर आक्रमण कर दिया और उसका वध कर दिया। किसका वध किया परशुराम ने? तो सहस्त्र अर्जुन का। सहस्त्र अर्जुन के पुत्रों को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने जमदग्नि ऋषि की हत्या कर दी। इससे जो है परशुराम और भड़क उठे और ये जो है सभी क्षत्रियों पर आक्रमण करने लगे। तो अब लगाते हैं हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट जो अभी तक हमने पढ़ा और जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे कि हिमाचल प्रदेश के प्राचीन व मूल निवासी कौन सी जाति थी? तो ये थी कोल जाति। किरातों को पहाड़ी तलहटी से ऊंचे पर्वतों की तरफ भगाने वाले कौन थे? तो ये थे खस या खस जाति।
ऋषि वशिष्ठ ने किरातों को क्या कहा था? तो कहा था शिषण देव या लिंग की पूजा करने वाले। कोल जाति का हिमाचल प्रदेश में बसने का प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो कुमाऊं की चंद्रेश्वर घाटी की चट्टानों से मिलता है और ये कुमाऊं उत्तराखंड में पड़ता है। गियर्सन के अनुसार हिमालय की प्रथम परिचित इंडो आर्यंस जाति कौन सी थी? तो ये थी खस। हिमाचल प्रदेश का प्राचीनतम धर्म कौन सा है? तो ये है शैव धर्म। पंचवक्त्र मंदिर शिव मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये है मंडी में। पशुपति देवता की पूजा के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो ये मिले हैं सिंधु घाटी सभ्यता से। सांबर और दिवोदास के बीच कितने वर्षों तक युद्ध चला था? तो ये चला था चालीस वर्षों तक। दशहरा के युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? तो रावी नदी के किनारे। या संस्कृत नाम पूछा जाए तो इरावती और वैदिक नाम पूछा जाए तो पुरुषणी। ऋग्वेदिक काल काल का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो ये था सुदास। जमदग्नि ऋषि का निवास स्थान क्या कहलाया? तो जामू का टिब्बा कहलाया। सहस्त्र अर्जुन ने जमदग्नि ऋषि को, जमदग्नि ऋषि से किसकी मांग की थी? तो कामधेनु गाय की। बहुपति प्रथा किस जाति में प्रचलित थी? तो खस जाति में। सुदास की सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो ऋषि वशिष्ठ ने किया था। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। इसके बाद एक और वीडियो आएगी प्राचीन हिमाचल के इतिहास की, उसके बाद सारा प्राचीनतम इतिहास खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे मेडिवल हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री। उसकी सिर्फ एक एक वीडियो आएगी, मतलब इसके बाद तीन वीडियो और आने वाली हैं जिसमें कि सारा हिमाचल प्रदेश का इतिहास कंप्लीट होने वाला है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय हिमाचल। नमस्कार दोस्तों, हिमाचल प्रदेश की एंशिएंट हिस्ट्री की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने वाले हैं हिमाचल प्रदेश के चार प्राचीन जनपद। फिर पढ़ेंगे मौर्य पूर्व, मौर्य काल या मौर्योत्तर काल के बारे में। फिर पढ़ेंगे गुप्त काल या गुप्तोत्तर काल के बारे में। फिर लगाएंगे हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट और इसी के साथ हमारी एंशिएंट हिस्ट्री कवर होने वाली है। तो इससे पहले मैं जो मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने क्या पढ़ाया था, तो पहली वीडियो में मैंने आपको इंट्रोडक्शन दी थी हिस्ट्री के बारे में कि हिमाचल प्रदेश का इतिहास को पढ़ने का तरीका, बी सी ए डी में डिफरेंस, प्राचीन इतिहास में क्या क्या पढ़ते हैं। दूसरी वीडियो में मैंने आपको बताया था हिमाचल प्रदेश के इतिहास के स्रोत, पूरा पाषाणकालीन स्रोत। और तीसरी वीडियो में मैंने आपको बताया था सिंधु घाटी सभ्यता के समय हिमाचल प्रदेश के निवासी, प्राचीन देवता, आर्य और हिमाचल और वैदिक काल में। इसी के साथ हमारी एंशिएंट हिस्ट्री की कंप्लीट होने वाली है। तो आज हम पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें।
तो हिमाचल प्रदेश के प्राचीन जनपदों को पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक पॉइंट बताता हूँ। तो ऋग्वेद में हिमाचल प्रदेश को हिम्मत कहा गया है और महाभारत में पांडवों ने अज्ञातवास कहाँ व्यतीत किया था? तो महासू की पहाड़ियों में व्यतीत किया था। और भीमसेन जो थे वनवास काल में इन्होंने कुल्लू की देवी हडिम्बा से विवाह किया था और कुल्लू में ही मनाली में हडिम्बा देवी का मंदिर भी है। त्रिगर्त राजा सुशर्मा जो था महाभारत के युद्ध में कौरवों की ओर से लड़े थे, ये उन्होंने कौरवों का साथ दिया था। किसने? सुशर्मा ने। कश्मीर, औदुम्बर और त्रिगर्त के शासक जो थे युधिष्ठिर को कर दिया करते थे, मतलब टैक्स देते थे। कुलिंद रियासत ने पांडवों की अधीनता स्वीकार की थी। तो ये थे मेन पॉइंट। अब चलते हैं आपको त्रिगर्त के बारे में बताता हूँ। तो ये त्रिगर्त जनपद जो था ये था रावी, ब्यास और सतलुज नदियों के बीच में, जैसा कि आप मैप में भी देख सकते हैं। और त्रिगर्त मतलब तीन नदियों के बीच का भाग। और इसकी स्थापना किसने की थी? तो भूमिचंद ने की थी। और इन्होंने अपनी राजधानी किसको बनाया था? तो मुल्तान या मुलिस्तान को बनाया था इन्होंने, और ये वर्तमान में जालंधर में है। और सुशर्मा जो है इनकी पीढ़ी का दो सौ इकतीसवां राजा था। और सुशर्मा चंद ने ही कांगड़ा किले का निर्माण किया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांगड़ा किले का निर्माण किसने किया था? तो सुशर्मा ने किया था। और इन्होंने अपनी राजधानी नगरकोट बनाई थी एक हज़ार सत्तर में ईस्वी में। और सुशर्मा चंद ने महाभारत के युद्ध में कौरवों की सहायता की थी। और सुशर्मा चंद ने ही पांडवों को अज्ञातवास में शरण देने वाले मत्स्य राजा विराट पर आक्रमण किया था, जो कि उसका पड़ोसी राज्य था। अब कनिष्क के बारे में बात की जाए तो कनिष्क ने इसको त्रिगर्त को छह राज्यों का समूह का हिस्सा बताया था। कौन कौन से थे वो? कौरव शक्ति, जलमणि, जानकी, ब्रह्मगुप्त, इंडकी और कौंद्र प्रथा। पाणिनि ने पाणिनि ने त्रिगर्त को अयुद्धजीवी संघ कहा था। इसका मतलब होता है युद्ध के सहारे जीने वाले। और त्रिगर्त का उल्लेख पाणिनि की अष्टाध्यायी और कल्हण की राजतरंगिणी में है और विष्णु पुराण, बृहत् संहिता तथा महाभारत के द्रोणपद में भी त्रिगर्त का उल्लेख किया गया है। और पाणिनि को ही संस्कृत व्याकरण का जनक भी कहा जाता है। तो ये भी आपने इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है। अब दूसरा जनपद है हमारे पास औदुम्बर। तो महाभारत के अनुसार औदुम्बर जो थे विश्वामित्र के वंशज थे, जो कि कौशिकी गोत्र से संबंधित थे।
औदुम्बर के सिक्के कहाँ से मिले हैं? तो कांगड़ा, पठानकोट, ज्वालामुखी, गुरदासपुर और होशियारपुर से मिले हैं। और औदुम्बर लोग जो थे ये शिव के उपासक थे या शिव पूजा करते थे। पाणिनि के गणपत में भी औदुम्बर जाति का विवरण मिलता है। पूछा जाए कि औदुम्बर जाति का विवरण कहाँ से मिलता है तो गणपत से मिलता है, जो कि पाणिनि की रचना थी। औदुम्बर का नाम किस लिए पड़ा? तो वृक्षों की बहुलता के कारण इसका नाम औदुम्बर पड़ा। और औदुम्बरों के सिक्कों की अगर बात की जाए तो इसमें महादेवसा शब्द मिला है, जो कि महादेव का प्रतीक है। और ये जो सिक्कों में महादेव सा लिखा हुआ था किस लिपि में लिखा था? तो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि में ये लिखा था। अब औदुम्बर के सिक्के जो थे तांबे और चांदी के थे और सिक्कों पर त्रिशूल भी बना हुआ था या त्रिशूल का निशान बना हुआ था। औदुम्बर जो थे शिव भक्त और भेड़ पालक थे, जिससे चंबा की गद्दी जनजाति से इनका संबंध होने का अनुमान लगाया जाता है। तीसरा हम बात करते हैं कुलूत जनपद के बारे में। तो कुलूत राज्य जो था ब्यास नदी के ऊपर का इलाका था। इसका विवरण हमें रामायण, महाभारत, बृहद संहिता, मार्कंडेय पुराण, मुद्रा राक्षस और मत्स्य पुराण से मिलता है। कुलूत की प्राचीन राजधानी थी नगर में, जिसका विवरण हमें पाणिनि की कत्रे आदि गंगा से मिलता है। कुल्लू घाटी के राजा बिरियास जो थे, इनके नाम से सौवीं ईस्वी या पहली सदी का सबसे पुराना सिक्का मिला है। और कौन सी लिपि में है ये? तो प्राकृत और खरोष्ठी लिपि में है। तो कुलूत रियासत की स्थापना किसने की थी? तो प्रयाग से आए बिहंग मणिपाल ने की थी। अब हम बात करते हैं कुलिंद के बारे में। तो कुलिंद रियासत जो थी ब्यास, सतलुज और यमुना के बीच की भूमि थी और वर्तमान में सिरमौर, शिमला, अम्बाला और सहारनपुर के क्षेत्र इसमें शामिल है। तो महाभारत के अनुसार कुलिंद पर अर्जुन ने विजय प्राप्त की थी और वर्तमान में कुलिंद का संबंध जो है वो कुनैत या कनैत से है। कुलिंद चांदी के सिक्कों पर जो है राजा अमोघभूति का नाम मिला है। यमुना नदी का पौराणिक नाम कालिंदी है और इसके साथ साथ पड़ने वाले क्षेत्र को कुलिंद कहा जाता है। कुलिंदों की शासन प्रणाली कैसी थी? तो गणतंत्रीय थी। कुलिंदों ने पंजाब के योद्धाओं और अर्जुनायन के साथ मिलकर कुषाणों को भगाने में सफलता प्राप्त की थी। ऐसा पूछा जाता है कि कुलिंद के सिक्कों पे किस राजा का नाम मिला है? तो ये मिला है अमोघभूति का। नेक्स्ट है हमारे पास अब मैं आपको बताता हूँ मौर्य पूर्व सिकंदर का आक्रमण। तो सिकंदर ने जो भारत पे आक्रमण किया था 326 बीसी में किया था, और किसके साथ युद्ध लड़ा था? तो पूर्व राजा पोरस के साथ, लेकिन पोरस की इसमें पराजय हो जाती है। इसके बाद सिकंदर के सैनिकों ने ब्यास नदी से आगे जाने पे इनकार कर दिया, क्योंकि उस समय जो होता है मगध में नंद वंश का शासक घनानंद शासन कर रहा होता है, और ये घनानंद बहुत ही क्रूर शासक था। इससे भी कहीं ना कहीं डर गए थे और युद्ध करते करते उनको काफ़ी टाइम हो गया था और ये सेना काफ़ी थक चुकी थी और ये वापस अपने घर लौटना चाहते थे। दूसरा, सिकंदर का प्रमुख सेनापति कौन था? तो सेल्यूकस निकेटर था। ये ये जल सेनापति था। सिकंदर ने ब्यास नदी के तट पर अपने भारत अभियान के निशानी के तौर पे बारह सपूतों का निर्माण करवाया था, जो कि वर्तमान में नष्ट हो चुके हैं। तो एंशिएंट हिस्ट्री जब मैंने करवाई थी भारत की एंशिएंट हिस्ट्री, उसमें मैंने ये टॉपिक बहुत अच्छी तरह से कवर करवा दिया है, तो प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं सारी वीडियो। नेक्स्ट है हमारे पास मौर्य काल। तो मौर्य काल के चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताता हूँ आपको। तो चाणक्य की सहायता से 322 ईसा पूर्व में नंद वंश का नाश करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना करते हैं। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। किसकी सहायता से? चाणक्य की सहायता से। ऐसा कहा जाता है कि नंद वंश का जो अंतिम शासक था घनानंद, उसने एक बार चाणक्य का अपमान किया था, क्योंकि पहले चाणक्य उन्हीं के दरबार में हुआ करते थे। तो चाणक्य जो है घनानंद से अपने अपमान का बदला लेने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य से मिल जाते हैं और उनके साथ मिलके घनानंद को ये पराजित करते हैं और मौर्य वंश की नींव डालते हैं। अब चंद्रगुप्त मौर्य जो था, इसने पहाड़ी राजा प्रवर्तक और प्रधानमंत्री चाणक्य के साथ मिलके मौर्य साम्राज्य की ओर कदम बढ़ाए पहाड़ी क्षेत्र में। प्रवर्तक और चाणक्य की संधि का जो विवरण मिलता है वो विशाखदत्त के मुद्रा राक्षस और जैन ग्रंथ परिशिष्ट प्रवरण में मिलता है। मुद्रा राक्षस के अनुसार चंद्रगुप्त ने किरात और खसों को अपनी सेना में भर्ती किया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चंद्रगुप्त ने किरात और खसों को अपनी सेना में भर्ती किया था। इसका प्रमाण हमें कहाँ से मिलता है? तो मुद्रा राक्षस में मिलता है। पर्वतीय राजाओं में केवल कुलूत के राजा चित्रवर्मा और कश्मीर के राजा पुष्कराक्ष ने ही चंद्रगुप्त का विरोध किया था। किस किस ने विरोध किया था? पहाड़ी राजाओं ने। तो कुल्लू कुलूत के राजा चित्रवर्मा और कश्मीर के राजा पुष्कराक्ष ने चंद्रगुप्त का विरोध किया था। कुलिंद राज्य को मौर्य काल में सिरमौर कहा जाता था, जो कि वर्तमान में सिरमौर बन गया।
तो अब बात करते हैं अशोक के बारे में। तो हिमाचल प्रदेश में बौद्ध धर्म का प्रवेश कब होता है? तो 242 बीसी में होता है। हिमाचल प्रदेश में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने मज्जिम को भेजा था और उसके साथ चार बौद्ध भिक्षुओं को भेजा था। उन बौद्ध भिक्षुओं का नाम क्या था? तो कस्प गोता, धुंधोबिसारा, सहदेव और मुकुलदेव को भेजा था इन्होंने। हेनसांग के अनुसार अशोक ने कुल्लू और कांगड़ा में बौद्ध स्तूपों का निर्माण करवाया था। कुल्लू के कलथ में और कांगड़ा के चेंतड़ू में भी अशोक के स्तूप जो हैं निर्मित किए गए थे। कालसी के उत्तराखंड में भी अशोककालीन शिलालेख जो हैं पाए गए हैं। अब बात करते हैं मौर्योत्तर काल के बारे में, जिसमें मैं आपको बताता हूँ शुंग और कुषाण वंश के बारे में। तो मौर्यों के पतन के बाद जो होता है, शुंग वंश पहाड़ी गणराज्यों को अपने अधीन नहीं रख रख पाते हैं। धीरे धीरे पहाड़ी गणराज्य स्वतंत्र हो जाते हैं। ईसा की ईसा पूर्व की प्रथम शताब्दी के आसपास शकों का आक्रमण होता है। शकों के आक्रमण के बाद कुषाणों के प्रमुख राजा कनिष्क के शासनकाल में पहाड़ी राज्यों ने समर्पण कर दिया और कनिष्क की अधीनता जो है स्वीकार कर ली। अब कुषाणों के चालीस सिक्के जो प्राप्त किए गए हैं कालका कसौली सड़क से प्राप्त किए गए हैं और कनिष्क का एक सिक्का जो है कांगड़ा के कनिहारा से मिला है। और ऐसा पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाए थे, तो वो कनिष्क ने ही चलाए थे। पहाड़ी राजा कुषाणों के साथ साथ अपने सिक्के चलाने में भी स्वतंत्र थे। दूसरी शताब्दी के अंत और तीसरी शताब्दी के प्रारंभ में कुषाणों की शक्ति जो है कमज़ोर होने लगी थी और अयोध्या, अर्जुनायन और कुलिंदों ने मिलकर कुषाणों को जो है सतलुज पार धकेल दिया था और अपनी आज़ादी के प्रतीक के रूप में सिक्के चलाए थे। अब बात करते हैं गुप्त काल के बारे में या गुप्तोत्तर काल के बारे में। गुप्त काल में चंद्रगुप्त प्रथम और समुद्रगुप्त के बारे में आपको बताता हूँ। तो अब बात करते हैं गुप्त काल की। तो श्रीगुप्त के पोते चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 एडी में गुप्त साम्राज्य की नींव डाली। कब डाली? 319 एडी में। भारत के नेपोलियन समुद्रगुप्त ने 340 ईस्वी में पर्वतीय जनपदों को अपने अधीन कर लिया था। तो कब इन्होंने अपने अधीन किया था समुद्रगुप्त ने? 340 ईस्वी में। और भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो वो समुद्रगुप्त को कहा जाता है।
समुद्रगुप्त की भद्र, त्रिगर्त, कुलूत और कार्तिकपुर जनपदों पर विजय का उल्लेख जो है हरिसेन के इलाहाबाद प्रशस्ति से मिलता है। कुलिंद जनपद का उल्लेख इसमें नहीं मिलता है। अब बात करते हैं समुद्रगुप्त की। तो समुद्रगुप्त ने पहाड़ी जनपदों से अपनी प्रभुता स्वीकार करवाकर उन्हें आंतरिक आज़ादी और शक्ति तथा सुरक्षा बनाए रखने की स्वतंत्रता प्रदान की थी। मतलब समुद्रगुप्त ये करता था कि पहले युद्ध की चुनौती पहाड़ी राज्यों को दिया करता था। पहाड़ी राज्यों को बोलता था कि आप मेरे साथ युद्ध करो या तो मेरी प्रभुता स्वीकार करो। तो काफ़ी शक्तिशाली था, तो राजा से इससे पहले डर जाते थे और इसकी प्रभुता स्वीकार कर लेते थे और ये वहाँ से टैक्स वसूल किया करता था। और ये ऐसा बोला करता था कि आप मुझे इतना टैक्स दो, आपको युद्ध लड़ने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपने हिसाब से अपना साम्राज्य या अपना राज्य चलाओ। अब कुमारगुप्त के पुत्र स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित कर गुप्त साम्राज्य की प्रतिष्ठा को बनाए रखा, लेकिन स्कंदगुप्त के बाद गुप्त साम्राज्य का विघटन होना शुरू हो गया। गुप्तों का प्रमुख कारण क्या था? तो ये था हूणों का आक्रमण। और इस काल में हिमालय का वर्णन कालिदास के कुमार संभव और मेघदूत से मिलता है। गुप्त काल की अगर बात की जाए तो गुप्त काल में सबसे ज़्यादा मंदिर पहाड़ी क्षेत्रों में बनाए गए। ऐसा पूछा जाता है कि पहाड़ी मंदिरों में सबसे ज़्यादा मंदिर किसके शासनकाल में बने हैं, तो वो गुप्त काल में ही बने हैं। अब बात करते हैं गुप्त काल के बारे में। तो श्रीगुप्त के पोते चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 एडी में गुप्त साम्राज्य की नींव रखी। भारत के नेपोलियन समुद्रगुप्त ने 340 ईस्वी में पर्वतीय जनपदों को अपने अधीन कर लिया था। भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? तो समुद्रगुप्त को कहा गया है। समुद्रगुप्त की भद्र, त्रिगर्त, कुलूत व कार्तिकपुर के जनपदों पर विजय का उल्लेख हमें कहाँ से मिलता है? तो हरिसेन के इलाहाबाद प्रशस्ति से मिलता है। कुलिंद जनपद का उल्लेख इसमें नहीं मिलता है। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त ने पहाड़ी जनपदों से अपनी प्रभुता स्वीकार करवाकर उन्हें आंतरिक आज़ादी व शक्ति तथा सुरक्षा बनाए रखने की स्वतंत्रता प्रदान की थी। मतलब समुद्रगुप्त ये किया करता था कि पहाड़ी राजाओं को आक्रमण या युद्ध लड़ने की चुनौती दिया करता था कि आप मेरे साथ युद्ध लड़ो या तो फिर मेरी प्रभुता स्वीकार करो। काफ़ी शक्तिशाली राजा था ये, तो पहाड़ी राजा इससे डर जाते थे और इसकी अधीनता स्वीकार कर लेते थे और बदले में इसको टैक्स दिया करते थे। और ये भी कहता था कि मुझे टैक्स दो, आप अपना राज्य अपने हिसाब से चलाओ। तो इस लाइन का मतलब ये है।
कुमारगुप्त के पुत्र स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित कर गुप्त साम्राज्य की प्रतिष्ठा को बनाए रखा था। और जब स्कुंद स्कंदगुप्त की मृत्यु हो जाती है तो गुप्त गुप्त वंश का विघटन शुरू होना शुरू हो जाता है। गुप्तों के पतन का मुख्य कारण क्या था? तो हूणों का आक्रमण था। और इस काल में हिमालय का वर्णन कहाँ से मिलता है? तो कालिदास के कुमार संभव और मेघदूत से मिलता है। मतलब गुप्त काल में हिमालय का वर्णन कालिदास के कुमार संभव और मेघदूत से मिलता है। गुप्त काल में अनेक हिंदू मंदिरों का निर्माण होता है। कहाँ पे? हिमालय क्षेत्र में। ऐसा पूछा जाता है कि हिमालय क्षेत्र में सबसे ज़्यादा मंदिरों का निर्माण किसके शासनकाल में मिलता है? तो वो मिलता है गुप्त काल के। गुप्तों के पतन के बाद जो आते हैं हमारे पास हूण आते हैं और हूणों ने आक्रमण किया था 521 ईस्वी में। हूणों ने तोरमाण के नेतृत्व में पश्चिम हिमालय पर आक्रमण किया था। तो पश्चिम हिमालय पर किसके नेतृत्व में आक्रमण किया था? तो तोरमाण के। इससे पूर्व भी 480 और 490 ईस्वी के बीच में तोरमाण ने गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण किया था और गुप्त साम्राज्य के पतन का ये कारण बने थे। तोरमाण के पुत्र का नाम क्या था? तो मिहिरकुल था और मिहिरकुल को ही भारत का एटिला कहा जाता है। वेरी वेरी आईएमपी कि भारत का एटिला किसे कहा जाता है? तो तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल को कहा जाता है। मिहिरकुल ने ही 525 ईस्वी में पंजाब से लेकर मध्य भारत तक अपना आधिपत्य जो है जमा लिया था। मगध सम्राट नरसिंह बालादित्य और यशोवर्मन ने मिहिरकुल को पराजित कर कश्मीर भगाने के लिए मजबूर कर दिया था। तो मिहिरकुल जिसे भारत का एटिला भी कहा जाता था, इसको किसने पराजित किया था? तो मगध सम्राट नरसिंह बालादित्य और यशोवर्मन ने किया था। गुज्जर जो है स्वयं को हूणों का वंशज मानते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास हर्षवर्धन एवं हेनसांग। तो हर्षवर्धन जो था 606 से लेकर छः ईस्वी तक भारत की गद्दी पर रहा। उसके शासनकाल में थानेश्वर, पाटलिपुत्र और कन्नौज जो थे शासन के प्रमुख केंद्र रहे। हेनसांग की भारत यात्रा छः सौ उनतीस से लेकर छः सौ चौवालीस ईस्वी तक रही। हेनसांग ने 635 में जालंधर आया, मतलब त्रिगर्त की राजधानी पे आया और वहाँ पे ये राजा उत्तीस या उद्दिमा के यहाँ चार महीने तक मेहमान बनकर रहा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हेनसांग किसके यहाँ पे चार महीने तक मेहमान बन के रहा था? तो उद्दिमा के यहाँ। तो हेनसांग ने जालंधर के बाद कुल्लू, लाहौल और सिरमौर की भी यात्रा की। कश्मीर के राजा ललितादित्य और यशोवर्मन के बीच जो युद्ध हुआ था, इसका विवरण हमें कहाँ से मिलता है? तो कल्हण की राजतरंगिणी से मिलता है।
त्रिगर्त, ब्रह्मपुरा और अन्य पहाड़ी क्षेत्रों पर यशोवर्मन के प्रभाव का विवरण मिलता है। और नौवीं शताब्दी में त्रिगर्त और ऊपरी सतलुज क्षेत्र पर कश्मीर राज्य का अधिकार हो गया था। हेनसांग ने जालंधर, कुल्लू, सिरमौर की राजधानी सिरमौरी ताल, लाहौल की यात्रा का विवरण दिया है। महायान धर्म के प्रचलित होने का जिक्र हेनसांग ने अपनी पुस्तक सीयूकी में किया है। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, इसलिए इसके क्वेश्चन आंसर का टेस्ट हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। नमस्कार दोस्तों, waytolearnGK में बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है हिमाचल प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास, hp medival history. इससे पहले मैं हिमाचल प्रदेश के प्राचीन इतिहास को कवर करवा चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, एक ही वीडियो में पढ़ाऊँगा पूरे मध्यकालीन इतिहास के बारे में, और इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं ये भी पहले बता देना ज़रूरी है। तो विदेशी आक्रमणकारियों के बारे में हम बात करेंगे, जिसमें मोहम्मद गजनवी और मोहम्मद गोरी के बारे में आपको बताऊंगा। उसके बाद आता है दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में, सल्तनत में हम तुगलक वंश के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और तैमूर लंग का आक्रमण पढ़ेंगे। फिर मुगल साम्राज्य पढ़ेंगे हम, जैसे बाबर, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और मुगलों के पतन और घमंडचंद के बारे में पढ़ेंगे हम। उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं सिख गुरुओं के बारे में। उसके बाद हम इससे रिलेटेड लगाएंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो अब बात करते हैं महमूद गजनवी के बारे में। तो महमूद गजनवी जो था, इसने भारत में सत्रह बार आक्रमण किए थे। हिमाचल प्रदेश में इसने कब आक्रमण किया? तो एक हज़ार नौ में नगरकोट पर आक्रमण किया था और ये इसका चौथा आक्रमण था। उस समय नगरकोट का शासक कौन था ये भी पूछा जाता है, तो जगदीश चंद था। अब याद कैसे रखना है, तो इसके नाम में ही जगदीश छुपा हुआ है। जैसे मोहम्मद गजनबी, यहाँ लेना है गज, गज को उल्टा पढ़े हम तो जग बनता है। तो इसके आक्रमण के समय नगरकोट का शासक जगदीश चंद था। अब एक हज़ार नौ में महमूद गजनवी ने ब्रजेश्वरी मंदिर तोड़ा था। तो कांगड़ा का ब्रजेश्वरी मंदिर महमूद गजनवी ने कब तोड़ा था? तो एक हज़ार नौ में ही तोड़ा था। एक हज़ार तेईस तक महमूद गजनवी जो था नगरकोट को छोड़ के कांगड़ा के अधिकतर हिस्सों पे अधिकार नहीं कर पाया था ये। लेकिन एक हज़ार छब्बीस में क्या होता है, त्रिलोचन पाल और उसके पुत्र भीमपाल की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद कांगड़ा जो है तुर्कों के अधीन आ जाता है और एक हज़ार तिरतालीस तक रहता है। अगर पूछा जाए कि कांगड़ा तुर्कों के अधीन कब से कब तक रहता है, तो एक हज़ार नौ से एक हज़ार तिरतालीस तक रहता है।
नेक्स्ट है हमारे पास महमूद गोरी। तो मोहम्मद गोरी के आक्रमण के समय चंबा का शासक जो था वो था विजय वर्मन। बस हिमाचल से एक ही फैक्ट पूछा जाता है मोहम्मद गोरी से। मोहम्मद गोरी से रिलेटेड इंडियन हिस्ट्री में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तराइन के मैदान के युद्ध आपने सुना होगा। तो तराइन के मैदान के युद्ध जो हुए थे, दो युद्ध हुए थे और दोनों युद्ध किसके बीच में हुए थे? तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुए थे। कब हुआ था पहला तराइन का युद्ध? तो एक हज़ार इक्यानवे में हुआ था, एक एक नौ एक, ठीक है। और ये प्रथम हुआ था, यहाँ पे एक है तो प्रथम, ठीक है। और प्रथम युद्ध किसने जीता है? तो प से प्रथम और प से पृथ्वी। तो प्रथम युद्ध तराइन का जीता था पृथ्वीराज चौहान ने। हुआ किसके बीच में था? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। दूसरा एक साल बाद हुआ एक हज़ार एक सौ बानवे में, और दूसरा जो जीता मोहम्मद गोरी ने जीता था। अब बात करते हैं चंदावर का युद्ध। तो चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था और मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित किया था। तो किस किस के बीच में हुआ था? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच में ये हुआ था और इसमें जयचंद की पराजय हुई थी। अब महमूद गजनवी जब भारत में बहुत सारे इलाकों को जीत लेता है, उसके बाद ये अपना गजनी वापस लौट जाता है और अपना साम्राज्य जो है अपने सेनापति या अपने गुलाम को सौंप के चला जाता है, जैसे ऐबक, एल्दोज और कुवाचा। और इन्होंने ही आगे जाके फिर दिल्ली सल्तनत की स्थापना की या गुलाम वंश की स्थापना की। तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत। और जैसे दिल्ली सल्तनत में पहला आता है हमारे पास दास वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश। तो हम पढ़ेंगे सीधा अब तुगलक वंश के बारे में। तो तुगलक वंश में हम पढ़ेंगे सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में। ये सिर्फ तीन ही पॉइंट हम पढ़ने वाले हैं। तो तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में क्या हुआ, मोहम्मद बिन तुगलक ने नगरकोट पर आक्रमण किया। तो उस समय नगरकोट का शासक कौन था? तो ये था पृथ्वीचंद। याद कैसे रखना है, मोहम्मद बिन तुगलक मतलब गुल्लक, और गुल्लक कैसी होती है? गोल, और पृथ्वी कैसी होती है? गोल। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक के आक्रमण के समय नगरकोट का शासक था पृथ्वीचंद था, और इस शासक को पागल शासक भी कहा जाता है। और चमड़े के सिक्के किसने चलाए थे? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने ही चलाए थे। नेक्स्ट है हमारे पास फिरोज शाह तुगलक। तो तेरह सौ साठ ईस्वी में राजा रूपचंद ने दिल्ली अभियान किया था, मतलब दिल्ली पे आक्रमण किया था तेरह सौ साठ में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। यहाँ से ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश का ऐसा कौन सा राजा था जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया था? तो ये था राजा रूपचंद। और दिल्ली में उस समय शासन करते थे फिरोज शाह तुगलक। अब दिल्ली पे इन्होंने आक्रमण किया तो इनको सबक सिखाने के लिए फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ इकसठ में नगरकोट किले पर इन्होंने घेरा डाला और यह घेरा इन्होंने छः महीने तक डाला और राजा रूपचंद और फिरोज शाह तुगलक के बीच में बाद में समझौता हो गया और फिरोज शाह तुगलक की अधीनता जो है रूपचंद ने स्वीकार कर ली और नगरकोट से इन्होंने घेरा उठा लिया। अब तेरह सौ पैंसठ में क्या होता है तो ज्वालामुखी के मंदिर में धन प्राप्त करने की लालसा से फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा पर आक्रमण किया और यह लड़ाई लगभग छः महीने तक चली। अब इस आक्रमण में क्या हुआ तो फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ संस्कृत के ग्रंथ थे, इनको अपने साथ लेके चला गया और फारसी में अनुवाद करवाया। ऐसा पूछा जाता है कि फिरोज शाह तुगलक ने जब ज्वालामुखी पे आक्रमण किया था तो जो किताबें लूट के लेके चला गया था उनको किस भाषा में इसने अनुवाद करवाया था, तो वो करवाया था फारसी भाषा में। और अनुवाद करने वाला कौन था तो इज्जुद्दीन खालिद खानी था। और इज्जुद्दीन खालिद खानी ने कौन सी पुस्तक में इनका अनुवाद किया था तो दिलाई ए फिरोज शाही नामक पुस्तक में इनका अनुवाद किया था। तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछे जाते हैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं हम तैमूर लंग के आक्रमण के बारे में। तो तेरह सौ अट्ठानवे में जो है मंगोलों का जो आक्रमण हुआ था तैमूर लंग के नेतृत्व में हुआ था, या तैमूर लंग ने तेरह सौ अट्ठानवे में कांगड़ा पे आक्रमण किया था। तो उस समय कांगड़ा का राजा कौन था तो वो था मेघचंद। याद कैसे रखेंगे, जैसे तैमूर लंग में लास्ट में ग आ रहा है और मेघ में भी लास्ट में ग आ रहा है, तो ऐसे आप याद रख सकते हैं। अब तेरह सौ अट्ठानवे में जब आक्रमण करके ये वापस लौट रहा था तो शिवालिक की पहाड़ियों पे तेरह सौ निन्यानवे में इसने जैसे नूरपुर और सिरमौर पर आक्रमण किया। और सिरमौर का उस समय राजा कौन हुआ करता था तो राजा रतन सिंह हुआ करते थे। अब आता है हिंडूर, जैसे नालागढ़ का पुराना नाम हिंडूर है, तो यहाँ का शासक हुआ करता था आलमचंद। इन्होंने क्या किया था, तैमूर लंग की सहायता की थी। तो अब इन्होंने सहायता की थी तो तैमूर लंग इनके राज्य को बिना कुछ हानि पहुंचाए हुए आगे बढ़ जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रमुख आक्रमणों की। जो भी हमने आक्रमण पढ़े मैंने एक साथ लेके आ गया आपके लिए, ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लें या आपको याद हो सके। तो एक हज़ार नौ में किसका आक्रमण होता है तो महमूद गजनवी का होता है। और उस समय नगरकोट का शासक कौन हुआ करता था तो जगदीश चंद हुआ करता था। जैसे यहाँ पे गज और गज का उल्ट होता है जग, तो यहाँ पे जगदीश चंद। अब तेरह सौ सैंतीस में होता है आक्रमण मोहम्मद बिन तुगलक का। और गुल्लक कैसी होती है, गोल होती है, तो नगरकोट का शासक पृथ्वी चंद था, पृथ्वी भी गोल ही होती है।
अब फिरोज शाह तुगलक का कांगड़ा का आक्रमण, और उस समय नगरकोट का शासक कौन हुआ करता था? तो राजा रूपचंद। याद कैसे रखना है? जैसे फिरोज, रोज हम क्या देखते हैं? अपना रूप देखते हैं, तो रोज से आपने रूप कनेक्ट कर लेना है। तो फिरोज शाह तुगलक के समय कांगड़ा या नगरकोट का शासक जो था रूपचंद था। और तैमूर लंग का आक्रमण होता है तेरह सौ अट्ठानवे में, और तैमूर लंग लास्ट में ग है तो मेघ में भी लास्ट में ग है, तो कांगड़ा का राजा मेघचंद था। आई होप आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट हम बात करते हैं मुग़ल साम्राज्य के बारे में। तो मुग़लों में हम सबसे पहले बात करते हैं बाबर की। तो 1525 में बाबर ने कांगड़ा के निकट मलोट में अपनी चौकी स्थापित की थी। कहाँ पे स्थापित की थी? मलोट में। और 1526 में बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हरा के मुगल साम्राज्य की जो है नींव डाली थी। नेक्स्ट है हमारे पास अकबर। बाबर के बाद आता है अगला शासक अकबर आता है। तो अकबर क्या करता है, पहाड़ी राजाओं को अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए उनके बच्चों या रिश्तेदारों को अपने दरबार में बंधक के तौर पे रखता था। और अकबर ने कांगड़ा के राजा जयचंद को जो है बंदी बनाया था। अब जयचंद के पुत्र का नाम था विधिचंद। तो विधिचंद ने क्या किया था, अकबर के विरुद्ध नूरपुर के राजा तख्तमल के साथ मिलकर विद्रोह किया था। तो विधिचंद किसका पुत्र था? जयचंद का था। और विधिचंद ने किस राजा के साथ मिलकर अकबर के विरुद्ध जो है विरोध किया था? तो नूरपुर के राजा तख्तमल के साथ। अब विरोध हो जाता है तो अकबर ने बीरबल को हुसैन कुली खान के साथ जो है विद्रोह दबाने के लिए भेजा था। अब पंद्रह सौ बहत्तर में क्या होता है, अकबर ने टोडरमल को पहाड़ी रियासतों की ज़मीनें लेके एक शाही जमींदारी स्थापित करने के लिए नियुक्त किया। तो टोडरमल को किस चीज़ के लिए नियुक्त किया गया था? तो शाही जमींदारी स्थापित करने के लिए नियुक्त किया गया था। ये क्वेश्चन सारे पूछे जाते हैं कि मैंने इसमें वही इम्पोर्टेंट लिए हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो शाही जमींदारी के मुताबिक जो है कांगड़ा के छियासठ गांव, चंबा के रेहलू, छेरी, पथियार और छारो क्षेत्र आते थे। अब अकबर के समकालीन राजा कौन थे? तो चंबा में अकबर के समकालीन थे प्रताप सिंह बर्मन और सिरमौर में थे धर्म प्रकाश। अब कांगड़ा रियासत ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी, ठीक है, क्योंकि यद्यपि जो है अकबर की सेना ने यहाँ के बहुत बड़े भूभाग पे जो है कब्जा कर लिया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं जहांगीर की। तो जहांगीर जो था 1605 में गद्दी में बैठा था।
और सूरजमल जो था नूरपुर धमेरी का राजा था। नूरपुर का पुराना नाम क्या था? धमेरी था। पहले जहांगीर के अधीन जो है ये काम कर रहा था। कौन? सूरजमल। किसके अधीन काम कर रहा था? पहले जहांगीर के अधीन काम कर रहा था, परंतु बाद में इसने जो है विरोध कर दिया था। किसका? जहांगीर का। तो जब विरोध नहीं किया था उससे पहले क्या होता है, तो 1615 में जहांगीर ने कांगड़ा पर कब्जा करने के लिए सूरजमल और शेख फरीद मुर्तजा खान को भेजा था। लेकिन क्या होता है, दोनों के बीच में विवाद होने लगता है और मुर्तजा खान की जो है मृत्यु हो जाती है। और मुर्तजा खान की मृत्यु के बाद जो है जहांगीर ने यह योजना स्थगित कर दी, मतलब कांगड़ा पे कब्जा करने की योजना जो है इसने स्थगित कर दी थी। अब 1617 में क्या होता है, दो साल बाद, तो जहांगीर ने फिर सूरजमल, जो कि नूरपुर का जो राजा था, फिर सूरजमल और शाह कुली खान के नेतृत्व में कांगड़ा विजय के लिए सेना भेजी थी। लेकिन सूरजमल और शाह कुली खान के बीच में झगड़ा हो गया था और शाह कुली खान को जहांगीर ने वापस बुला लिया था। अब राजा सूरजमल ने मुगलों का विरोध फुल फ्लैश कर दिया, मतलब ओपन हो गया ये कि मैं आपका विरोध करता हूँ। तो जहांगीर ने क्या किया, तो जहांगीर ने सूरजमल के विरोध को दबाने के लिए राजा राय विक्रमजीत और अब्दुल अजीज़ को भेजा। ऐसा पूछा जाता है कि जहांगीर ने सूरजमल के विरोध को दबाने के लिए किसको भेजा था, तो राजा राय विक्रमजीत और अब्दुल अजीज़ को भेजा था। अब राजा सूरजमल ने मानकोट और तारागढ़ तारागढ़ के किले में शरण ली, जो कि चंबा रियासत के अधीन आता था। अब सूरजमल के छोटे भाई का नाम था जगत सिंह। इसने कांगड़ा किले को जीतने में जो है जहांगीर की मदद की थी और अपने बड़े भाई सूरजमल को भी इसने पकड़वाया था। किसने पकड़ाया था? जगत सिंह ने। जगत सिंह ने अपने भाई सूरजमल को, और ये जो था सूरजमल नूरपुर धमेरी का शासक था या राजा था। अब जहांगीर ने 1620 ईस्वी में कांगड़ा किला जो है जीत लिया था। और कांगड़ा किले का प्रथम मुगल किलेदार कौन बनाया था? तो नवाब अली खान को इसने बनाया था। और पूछा जाए अगर कि मुगल का मुगल शासक शासकों ने अंतिम मुगल किलेदार कौन था, तो वो था नवाब सैफ अली खान। अब 1622 में क्या होता है, जहांगीर ने नूरजहां के साथ धमेरी की यात्रा की थी और जहांगीर को खुश करने के लिए राजा जगत सिंह ने, जिसने अपने भाई को पकड़वाया था, जगत सिंह ने धमेरी का नाम बदलवा कर नूरपुर रख दिया। मतलब जैसे जहांगीर अपने बीबी के साथ आता है नूरजहां के साथ, तो इसको खुश करने के लिए सूरजमल के छोटे भाई जगत सिंह ने नाम बदलवा दिया। बदलवाया किसने? जगत सिंह ने। और किससे बदलवाया? जहांगीर से। तब से लेके आज तक धमेरी का नाम नूरपुर पड़ा है, नूर जहाँ के नाम से। और कांगड़ा किले के एक दरवाजे का नाम जो है जहांगीर दरवाज़ा भी रखा था। और सिब्बा की यात्रा भी उस टाइम पे जहांगीर ने की थी। और गुलेर राजा रूपचंद को बहादुर की उपाधि इन्होंने दी थी। किसने? जहांगीर ने। जहांगीर ने कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद का निर्माण भी करवाया था। ऐसा पूछा जाता है कि मुगलों में किसने कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद का निर्माण करवाया था? आपको अकबर, बाबर, शाहजहां ऑप्शन में दिया जाएगा, तो आपने जहांगीर टिक करना है। सिरमौर का राजा जो था बुद्धि प्रकाश, ये था जहांगीर का समकालीन था। नेक्स्ट है हमारे पास शाहजहां। तो शाहजहां के शासनकाल में नवाब असदुल्ला खान और कोच कुली खान जो थे कांगड़ा के मुगल किलेदार बने थे। और कोच कुली खान जो था ये सत्रह वर्षों तक मुगल किलेदार रहा था और इसको जो है बाणगंगा नदी के किनारे दफनाया गया था। ऐसा पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा मुगल किलेदार था जिसको बाणगंगा नदी के किनारे दफनाया गया था, तो ये था कोच कुली खान। अब सिरमौर का राजा जो था मदंता प्रकाश शाहजहां का समकालीन था। तो शाहजहां का समकालीन कौन था? सिरमौर का राजा मदंता प्रकाश। और उसने मुगलों के गढ़वाल अभियान में कई बार सहायता की थी। अब गुलेर शासक था मानसिंह। गुलेर शासक कौन था? मानसिंह। इसको जो है शेर अफगान की उपाधि दी गई थी। पूछा जाता है कि शेर अफगान की उपाधि किसे दी गई थी, तो अफगान और मान, ऐसे याद रख सकते हैं आप। तो मानसिंह को दी गई थी, जो कि गुलेर का शासक था। नेक्स्ट हमारे पास औरंगजेब। औरंगजेब के शासनकाल में सैयद हुसैन खान, हसन अब्दुल्ला खान और नवाब सैयद खलीदुल्ला खान जो थे कांगड़ा के मुगल किलेदार बने थे। औरंगजेब का समकालीन कौन था? तो सिरमौर का राजा सुभाष प्रकाश था। अब चतर सिंह जो था चंबा का राजा हुआ करता था। 1678 में औरंगजेब ने चंबा के सारे मंदिरों को तोड़ने का आदेश दे दिया था। कि कब दिया था? 1678 में। और चंबा का राजा उस समय कौन हुआ करता था? तो च से चंबा, च से चतर सिंह, ठीक है। तो उसने मंदिरों को तोड़ने का आदेश को मानने से बिल्कुल मना कर दिया था। और मना तो किया ही था, उसके साथ इन्होंने चंबा के सारे मंदिरों पर जो है सुनहरी बुर्जी लगाने का आदेश दे दिया था, सभी मंदिरों को सजाने का आदेश दे दिया था। तो ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है। तो बुशहर का राजा था केहरी सिंह, इसको औरंगजेब ने छत्रपति की उपाधि दी थी। किसको दी थी? केहरी सिंह को। और जो केहरी सिंह था बुशहर का राजा था। कुल्लू का राजा था जगत सिंह। जगत सिंह को इसने राजा की उपाधि दी थी। किसने? औरंगजेब ने।
नेक्स्ट है हमारे पास मुगलों का पतन और घमंडचंद। तो घमंडचंद ये कौन था? तो संसार चंद का दादा था ये। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो है मुगलों का पतन होना शुरू हो जाता है। अहमद शाह दुर्रानी की अगर बात करते हैं तो ये अहमद शाह दुर्रानी या अहम, अहमद शाह अब्दाली एक ही नाम है ये। तो सत्रह सौ अड़तालीस और सत्रह सौ अट्ठासी के बीच में दस बार इसने पंजाब पर आक्रमण किया और मुगलों की इसने कमर ही तोड़ दी थी। अब राजा घमंडचंद ने इस मौके का फ़ायदा उठाकर जो है कांगड़ा और दोआब के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था। किसने? घमंडचंद ने। और कांगड़ा किला अब भी मुगलों के पास था और नवाब सैफ अली खान जो थे कांगड़ा के अंतिम मुगल किलेदार थे। पहले कौन थे? तो नवाब अली खान जो थे, नवाब अली खान जो था पहला मुगल किलेदार था, लेकिन नवाब सैफ अली खान जो था अंतिम मुगल किलेदार था। और अहमद शाह दुर्रानी ने सत्रह सौ उनसठ में घमंडचंद को जलंधर का जो है निज़ाम बना दिया था। और घमंडचंद ने सतलुज से रावी तक क्षेत्र में एक छत्र राज हो गया था। किसका? घमंडचंद का। घमंडचंद की मृत्यु कब होती है? तो सत्रह सौ तिहत्तर में होती है। और अहमद शाह दुर्रानी से एक फैक्ट और भी पूछ लिया जाता है कि पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह सौ इकसठ में। और किस किस के बीच में हुआ था? तो अहमद शाह दुर्रानी और मराठों के बीच में हुआ था। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं सिख गुरुओं के बारे में। तो सिखों के पहले गुरु जो थे वो थे गुरु नानक देव जी। और इन्होंने हिमाचल प्रदेश की यात्रा कब की थी? तो 1514 ईस्वी में इन्होंने की थी। और कहाँ कहाँ ये गए थे? तो कांगड़ा, ज्वालामुखी, कुल्लू, सिरमौर और लाहौल स्पीति में ये गए थे। इनकी याद में सुबाथू के पास जो है जोहसर गुरुद्वारा भी है। अब बात करते हैं सिखों के पांचवें गुरु। और पांचवें गुरु कौन थे? तो गुरु अर्जुन देव थे। तो इन्होंने पहाड़ी राज्यों पर भाई कल्याणा को भेजा था। किस लिए भेजा था? तो हरमिंदर साहिब स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए चंदा एकत्रित करने के लिए भेजा था। और चंबा, कुल्लू, हरिपुर, सुकेत के राजा जो थे गुरु अर्जुन देव के शिष्य थे। अब छठे गुरु के बारे में बात करते हैं। तो छठे गुरु थे गुरु हरगोबिंद। तो हरगोबिंद ने बिलासपुर या कहलूर के राजा की तोहफे में दी हुई भूमि पर कीरतपुर का निर्माण किया था। सिखों के नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर। तो तेग बहादुर ने बिलासपुर की रानी के द्वारा तीन गांव इनको दान में दिए गए थे, जिन पर इन्होंने मखोबल गांव की स्थापना की थी, जो कि बाद में आनंदपुर साहिब कहलाया। तो ये भी फैक्ट आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं गुरु गोविंद सिंह जी के, गोविंद सिंह के बारे में।
तो गुरु गोविंद सिंह से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो बताता हूँ मैं आपको कि इनका जन्म जो हुआ था पटना में हुआ था। इनका पालन पोषण आनंदपुर साहिब में हुआ था और इन्होंने जो है सिरमौर ज़िले में राजा मेदिनी प्रकाश द्वारा यमुना नदी के किनारे दी गई ज़मीन पर पोंटा साहिब गुरुद्वारा बनाया था। ये ऐसे भी पूछा जाता है कि इन्होंने पोंटा साहिब गुरुद्वारे का निर्माण जो किया था, ये भूमि इनको किसने दी थी? तो सिरमौर के राजा मेदिनी प्रकाश ने दी थी। या ऐसा भी पूछा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह ने सिरमौर में जब यात्रा की थी तो वहाँ के शासक कौन हुआ करते थे? तो वो हुआ करते थे मेदिनी प्रकाश। और पोंटा साहिब जो नाम रखा गया है, जब इनका नाम, इनका पाँव जब सिरमौर में पड़ा तो उससे रिलेटेड ही इन्होंने इसका नाम रखा पांवटा साहिब। अब गुरु गोविंद सिंह जो थे ये सिरमौर में जो है पाँच वर्षों तक रुके, मतलब सोलह सौ तिरासी से लेकर सोलह सौ अट्ठासी तक। और इन्होंने जो है दसम ग्रंथ की रचना की थी। पूछा जाता है कि दसम ग्रंथ की रचना किसने की थी, किस सिख गुरु ने की थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। और कहाँ पे की थी? पोंटा साहिब में की थी या सिरमौर में की थी। इन्होंने मेदिनी प्रकाश और गढ़वाल राजा जो है फतेह चंद के बीच में दुश्मनी चलती थी, तो गुरु गोविंद सिंह ने क्या किया, मेदिनी प्रकाश और राजा फतेह चंद के बीच में जो है मैत्री करवाई थी। गुरु गोविंद सिंह की जीवनी का नाम पूछा जाता है तो यह है विचित्र नाटक। नेक्स्ट हम बात करते हैं बगानी का युद्ध। तो सोलह सौ छियासी में होता है बगानी का युद्ध और इसमें हम इम्पोर्टेंट फैक्ट करेंगे, जैसे युद्ध का कारण किस किस के बीच में हुआ, युद्ध के परिणाम और युद्ध के बाद क्या हुआ। तो सबसे पहले बात करते हैं युद्ध का कारण क्या था। तो गुरु गोविंद सिंह और कहलूर के राजा भीमचंद के बीच में सफ़ेद हाथी को हाथी को लेके जो है मनमुटाव हुआ था, जो कि असम के राजा रतन राय ने गुरु गोविंद सिंह को दिया था। किस किस के बीच में मनमुटाव हुआ? गुरु गोविंद सिंह और कहलूर के राजा भीमचंद के बीच में सफ़ेद हाथी को लेकर हुआ था, जो कि असम के राजा रतन राय ने दिया था। अब किस किस के बीच में हुआ? तो एक तरफ जो थे गुरु गोविंद सिंह थे और दूसरी तरफ कौन कौन से थे? कहलूर के राजा भीमचंद थे, गढ़वाल के राजा फतेह शाह थे और हंडूर के राजा जो थे हरिचंद थे। गुरु गोविंद सिंह ने जो था तीनों के साथ युद्ध किया था। अब युद्ध का परिणाम क्या हुआ था? तो इस युद्ध में गुरु गोविंद सिंह जी विजयी रहे थे और ये हार गए थे। तो हंडूर का राजा जो था हरिचंद, युद्ध में गुरु गोविंद सिंह के तीर लगने से इनकी मृत्यु हो जाती है। किसकी? हरिचंद की। अब युद्ध के बाद क्या होता है तो जो भूमि गुरु गोविंद सिंह जी ने जीती थी वह हरिचंद के उत्तराधिकारी को लौटा देता है या वापस कर देता है और भीमचंद के साथ भी जो है मधुर संबंध हो जाते हैं। किसके? गुरु गोविंद सिंह जी के। अब कहलूर के राजा भीमचंद के साथ जब मधुर संबंध हो जाते हैं तो राजा भीमचंद ने क्या किया, मुगलों के विरुद्ध जो है गुरु गोविंद सिंह से सहायता मांगी और गुरु गोविंद सिंह ने नादौन में मुगलों को हराया। तो नादौन के युद्ध में गुरु गोविंद सिंह ने किसको हराया था? तो मुगलों को हराया था। और गुरु गोविंद सिंह ने मंडी के राजा सिद्धसेन के समय मंडी और कुल्लू की यात्रा की थी। तो ये पूछा जाता है कि जब गुरु गोविंद सिंह मंडी आए थे तो मंडी का राजा कौन था? तो वो था सिद्धसेन। तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोविंद सिंह जी ने बैसाखी के दिन आनंदपुर साहिब में मखोबल में अस्सी हज़ार सैनिकों के साथ जो है खालसा पंथ की स्थापना की थी। अब 1708 में क्या होता है, गुरु गोविंद सिंह जी की नांदेड़ महाराष्ट्र में मृत्यु हो जाती है। उसके बाद उनका उत्तराधिकारी बनता है बंदा बहादुर। लेकिन बंदा बंदा बहादुर की भी मृत्यु हो जाती है तो जो है सिख धर्म बारह मिसलों में बंट जाता है, जो कि मैं आप आगे आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे। अब हम लगाएंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट, जो कि अभी तक हमने पढ़ा।
हमारे पास यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि एक हज़ार नौ में किसने नगरकोट को लूटा था? तो ये लूटा था महमूद गजनवी ने, और उस समय कांगड़ा का शासक या नगरकोट का शासक था जगदीश चंद। मोहम्मद गजनवी की सेना ने कांगड़ा के कौन से मंदिर को लूटा था? तो ये लूटा था ब्रजेश्वरी मंदिर को। तैमूर लंग के आक्रमण के समय नालागढ़ का राजा कौन था? तो ये था आलमचंद। तेरह सौ सैंतीस में किस मुस्लिम शासक ने कांगड़ा किले पर कब्जा कर लिया था? तो तेरह सौ सैंतीस में किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, और उस समय कांगड़ा का राजा हुआ करता था पृथ्वीचंद। नगरकोट के राजा से संधि के पश्चात फिरोज शाह कहाँ गया था? तो ज्वालाजी गया था, ज्वालाजी मंदिर। जैसे रूपचंद जो था, राजा रूपचंद ने फिरोज शाह तुगलक की अधीनता स्वीकार कर ली थी, या इन दोनों के बीच में समझौता हो गया था या संधि हो गई थी। उसके बाद ज्वालाजी मंदिर में लाई गई पुस्तकों का अनुवादक कौन था? तो ये था इज्जुद्दीन खालिद खानी। और इसने कौन सी पुस्तक में अनुवाद किया था? तो दिलाई ए फिरोज शाही में।
कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल शासक ने कैद कर लिया था? तो अकबर ने कैद कर लिया था। जहांगीर ने किस राजा को कांगड़ा विजय का नेतृत्व सौंपा था? तो मुर्तजा खान को सौंपा था। किस मुगल शासक ने कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद बनवाई थी? तो जहांगीर ने बनवाई थी। औरंगजेब ने किस स्थान के मंदिर को गिराने का आदेश दे दिया था? तो ये दे दिया था चंबा। और उस समय चंबा का राजा कौन था? तो राजा चतर सिंह। हिमालय की सबसे पुरानी रियासत कांगड़ा का संस्थापक कौन था? ये मैंने एंशिएंट हिस्ट्री में आपको बताया था। तो भूमि चंद। प्रदेश का या हिमाचल प्रदेश का वैदिक कालीन सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो ये था सुदास, और ये दिवोदास का पुत्र था। पूर्व वैदिक कालीन शिवालिक घाटियों में कौन निवास करते थे? तो दस्यु या कोल। गुरु गोविंद सिंह ने किस राजा के शासनकाल में सिरमौर की यात्रा की थी? तो ये मेदिनी प्रकाश। और जब पोंटा साहिब गुरुद्वारा बनाने के लिए ही मेदिनी प्रकाश ने इनको गुरु गोविंद सिंह को जमीन दी थी। कांगड़ा किले का पहला मुगल मुगल किलेदार कौन था? तो नवाब अली खान। और लास्ट मुगल किलेदार था नवाब सैफ अली खान। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल।
नमस्कार दोस्तों, waytolearnGK बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है हिमाचल प्रदेश का आधुनिक इतिहास, Modern History of Himachal Pradesh. तो इससे पहले मैं आपको हिमाचल प्रदेश का प्राचीन इतिहास करवा चुका हूँ, फिर मैं हिमाचल प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास करवा चुका हूँ। आज हम करने वाले हैं आधुनिक इतिहास के बारे में। एक ही वीडियो में सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मॉडर्न हिस्ट्री में हम क्या-क्या पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा सिखों की बारह मिसलों के बारे में, जिसमें जो दो प्रमुख थी रामगढ़िया मिसल और कन्हैया मिसल, जिसके प्रमुख सरदार थे जैसे जस्सा सिंह रामगढ़िया और जय सिंह कन्हैया के बारे में बताऊंगा। फिर संसार चंद के बारे में बताऊंगा, महल मौर्यों के युद्ध के बारे में बताऊंगा। फिर गोरखों में जो प्रमुख थे amar singh thapa के बारे में बताऊंगा, महाराजा रणजीत सिंह के बारे में बताऊंगा, ब्रिटिश के बारे में बताऊंगा और प्रमुख संधियां मैं आपको बताऊंगा, जैसे ज्वालामुखी की संधि, सुगौली की संधि और लाहौर की संधि। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अब सिखों की बारह मिसलें कैसे बनती है, इससे पहले मैं आपको सरहिंद की एक घटना बताना चाहता हूँ। तो 1704 ईस्वी में सरहिंद के नवाब ने गुरु गोबिंद सिंह जी के दो बेटों को, जिनका नाम था जोरावर सिंह और फतेह सिंह, इनको इस्लाम धर्म ना कबूल करने पर दीवार में जिंदा चुनवा दिया था।
और उस समय दिल्ली का मुगल शासक कौन हुआ करता था? औरंगजेब हुआ करता था। अब 1708 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह जी की नांदेड़ महाराष्ट्र में मृत्यु हो जाती है और गुरु गोविंद सिंह जो थे सिख धर्म में प्रमुख गुरु थे। इसके बाद इनका उत्तराधिकारी बनता है बंदा बहादुर। अब बंदा बहादुर की भी मृत्यु हो जाती है तो सिखों में कोई प्रमुख गुरु नहीं रहता है, तो सिख जो है बारह मिसलों में बट जाता है, क्योंकि जो मुग़ल आक्रमणकारी या मुस्लिम आक्रमणकारियों से बचने के लिए हर छोटी एक जाति में प्रमुख सरदार बन जाता है। और ऐसी जो मिसलें हैं बारह मिसलें बनती है। हिमाचल में हम डिस्कस करेंगे रामगढ़िया मिसल के बारे में और कन्हैया मिसल के बारे में। रामगढ़िया मिसल का प्रमुख सरदार था जस्सा सिंह रामगढ़िया और कन्हैया मिसल का प्रमुख सरदार था जय सिंह कन्हैया। तो अब बात करते हैं मिसलों का जो प्रमुख सरदार था वो था जस्सा सिंह रामगढ़िया। कांगड़ा की पहाड़ी पर आक्रमण करने वाला पहला सिख कौन था? तो ये था जस्सा सिंह रामगढ़िया। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन हुआ करता था? तो घमंड चंद हुआ करता था। और घमंड चंद जो है संसार चंद का दादा था। और ये जो है घमंड चंद उस समय अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहा था। अब घमंड चंद के साम्राज्य विस्तार पर किसने रोक लगाई थी? तो जस्सा सिंह रामगढ़िया ने ही रोक लगाई थी। अब 1770 ईस्वी में जस्सा सिंह रामगढ़िया ने नूरपुर, चंबा, कांगड़ा, दत्तारपुर, जसवां, हरिपुर को अपने राज्य में मिला लिया था। घमंड चंद की मृत्यु के बाद जो होता है संसार चंद ने जस्सा सिंह रामगढ़िया के प्रभाव को कम करने के लिए कन्हैया मिसल के सरदार जय सिंह कन्हैया को बुलाया। अब जब घमंड चंद की मृत्यु हो जाती है तो जस्सा सिंह का प्रभाव ज़्यादा कांगड़े में कांगड़ा में देखने को मिल रहा था। तो संसार चंद ने क्या किया, जो कन्हैया मिसल का सरदार था जय सिंह, उसको बुलाया। अब सत्रह सौ बयासी में क्या होता है, संसार चंद ने जय सिंह कन्हैया की सहायता से मुगलों से जो है कांगड़ा किला छीन लिया। अब सत्रह सौ तिरासी में क्या होता है, तो जय सिंह कन्हैया ने कांगड़ा किले पर जो है अपना कब्जा कर लिया और संसार चंद को देने से मना कर दिया। लेकिन उन्नीस सत्रह सौ छियासी में क्या होता है, जय सिंह कन्हैया ने संसार चंद को कांगड़ा का किला लौटा दिया था। तो संसार चंद का कांगड़ा किले पर कब्जा कब होता है? सत्रह सौ छियासी में। नेक्स्ट बात करते हैं हम राजा संसार चंद के बारे में। तो संसार चंद जो था कांगड़ा का महान और सबसे शक्तिशाली राजा था और सत्रह सौ पचहत्तर में जो है संसार चंद कांगड़ा का राजा बनता है। और सत्रह सौ छियासी में जैसे मैंने पहले बताया संसार चंद ने कांगड़ा किले पर कब्जा कर लिया था। सत्रह सौ छियासी में ही संसार चंद ने नरेटी शाहपुर का युद्ध लड़ा और उसमें चंबा के राजा को पराजित किया।
सत्रह सौ छियासी और 1705 तक का काल जो माना जाता है संसार चंद का स्वर्णिम काल माना जाता है। अब सत्रह सौ चौरानवे में क्या होता है, संसार चंद ने बिलासपुर, जिसका नाम पुराना नाम था कहलूर, के राजा महानचंद पर आक्रमण किया और उसे पराजित कर दिया। लेकिन यह जो युद्ध था, बिलासपुर का युद्ध या बिलासपुर पर आक्रमण करना, संसार चंद के पतन का कारण बना। तो कौन सा युद्ध या कौन सा आक्रमण संसार चंद के पतन का कारण बनता है? तो बिलासपुर के राजा महानचंद पर आक्रमण जो है संसार चंद के पतन का कारण बनता है। अब कहलूर के राजा महानचंद ने पहाड़ी शासकों के एक संघ बनाया और गोरखा सेनापति amar singh thapa को इसने संसार चंद को हराने के लिए आमंत्रित किया। तो amar singh thapa को किसने आमंत्रित किया था? तो कहलूर के राजा महानचंद ने आमंत्रित किया था। अब हो जाती है गोरखा सेनापति amar singh thapa की एंट्री। तो अब, अब बताता हूँ मैं आपको गोरखा सेनापति के बारे में। तो 1804 ईस्वी तक amar singh thapa ने कुमायूं, गढ़वाल, सिरमौर और शिमला की 30 हिल रियासतों पर जो है कब्जा कर लिया था। अब महानचंद ने इसको मेन किस काम के लिए बुलाया था? तो संसार चंद को पराजित करने के लिए। तो संसार चंद को इसने कब कब और कहाँ पराजित किया? तो 1806 में महल मौर्य का युद्ध होता है। किस किस के बीच में? amar singh thapa और संसार चंद के बीच में। amar singh thapa इसमें संसार चंद को पराजित कर देता है। और महल मौर्य वर्तमान में कहाँ है? तो हमीरपुर में है। और युद्ध कब हुआ था? 1806 में हुआ था। अब संसार चंद पराजित हो जाता है तो संसार चंद कांगड़ा किले में शरण लेता है बचने के लिए, और यहाँ ये चार साल तक रहता है। amar singh thapa ने भी चार साल तक जो है कांगड़ा किले पर घेरा डाल के रखा था। तो अब 1809 में क्या होता है, संसार चंद जो है महाराजा रणजीत सिंह से मदद मांगता है, और ये मदद क्या कहलाती है? ज्वालामुखी की संधि कहलाती है। तो ये मैं आपको आगे बताता हूँ, पहले ये बताता हूँ मैं आपको amar singh thapa की एंट्री होती है जब 1806 के बाद, तो ये क्या क्या करता है। तो अब बात करते हैं गोरखा आक्रमण के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि 1806 में ब्रिटिश और गोरखाओं ने कहलूर के राजा महानचंद के साथ मिलकर संसार चंद को हराया। 1809 में amar singh thapa ने बागल रियासत के राजा जगत सिंह को भगा के अर्की पर कब्जा कर लिया। 1809 में ही amar singh thapa ने अपने बेटे रणजोर सिंह को सिरमौर पर आक्रमण करने के लिए भेजा। तो amar singh thapa के बेटे का नाम था रणजोर, और रणजोर को सिरमौर पर आक्रमण करने के लिए कब भेजा? 1809 में भेजा। तो उस समय जो था सिरमौर का राजा था करम प्रकाश। अब करम प्रकाश ने इससे बचने के लिए भूरिया नामक जगह पे शरण ली या भागकर अपनी जान बचाई। और ये भूरिया जगह कहाँ पे है? तो वर्तमान में अम्बाला में है। अब नाहन और जातक किले पर जो है गोरखाओं का कब्जा हो गया था।
1810 में क्या होता है तो गोरखाओं ने हिंडूर, जुब्बल और पंडा क्षेत्रों पर अपना कब्जा कर लिया था। 1811 में amar singh thapa ने बूसहर रियासत पर आक्रमण किया था। तो गोरखाओं ने या amar singh thapa ने बूसहर रियासत पर कब आक्रमण किया था? तो 1811 में किया था। अब 1813 में amar singh thapa जो है रामपुर में रहा और उसके बाद अर्की वापस लौट गया। तो अर्की वापस कब आया था? तो 1813 में आया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं महाराजा रणजीत सिंह के बारे में। तो इससे पहले मैं ज्वालामुखी की संधि के बारे में आपको बताया, जिसमें संसार चंद ने महाराजा रणजीत सिंह से मदद मांगी थी। तो 1809 में क्या होता है, महाराजा रणजीत सिंह ने गोरखाओं पर आक्रमण किया और amar singh thapa को सतलुज के पूर्व धकेल दिया। और संसार चंद ने इस मदद के बदले महाराजा रणजीत सिंह को छियासठ गांव और कांगड़ा किला दिया। अब कांगड़ा किला जो है महाराजा रणजीत सिंह को दे दिया 1809 में। तो महाराजा रणजीत सिंह ने कांगड़ा किले का निज़ाम किसको बनाया? तो देसा सिंह मजीठिया को बनाया। और 1813 में क्या होता है तो महाराजा रणजीत सिंह ने हरिपुर, जिसका पुराना नाम था गुलेर, हरिपुर, नूरपुर और जसमा को अपने अधिकार में ले लिया। 1818 में महाराजा रणजीत सिंह ने दत्तार दत्तारपुर और 1825 में कुटलहर को हराया। तो 1818 में किसको हराया था? दत्तारपुर, और 1825 में कुटलहर को। 1823 में क्या होता है, संसार चंद की मृत्यु के बाद जो है अनिरुद्ध चंद था, उसको एक लाख का नजराना की एवज में गद्दी पे बैठने दिया गया। अठारह सौ उनतालीस में महाराजा रणजीत सिंह ने बेंचुरा के नेतृत्व में एक सेना मंडी और दूसरी सेना कुल्लू भेजी थी। तो किस किस के नेतृत्व में और कहाँ कहाँ सेना भेजी थी? तो बेंचुरा के नेतृत्व में मंडी और कुल्लू सेना भेजी थी अठारह सौ उनतालीस में। और अठारह सौ उनतालीस में ही महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु हो जाती है और इसके बाद जो है सिखों का पतन शुरू हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गोरखा और ब्रिटिश हितों का टकराव। तो 1813 में क्या होता है, amar singh thapa ने सरहिंद के छः गांवों पर अपना कब्जा करना चाहा, जिसमें से दो गांव जो थे ब्रिटिश सिखों के अधीन आते थे। तो इसी बात को लेकर गोरखाओं और ब्रिटिश में विवाद बढ़ गया। दूसरी बात जो है, ब्रिटिश के व्यापारी हितों के आगे अब गोरखे आने लगे थे, क्योंकि तिब्बत में उनका महत्वपूर्ण व्यापार हुआ करता था। अब गोरखाओं ने क्या किया, तिब्बत जाने वाले लगभग सभी दर्रों एवं मार्गों पे जो है अपना कब्जा कर लिया था। इसलिए जो है गोरखा और ब्रिटिश युद्ध अनिवार्य लगने लगा था। अब 1 नवंबर 1814 को अंग्रेजों ने गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। तो अंग्रेजों ने गोरखा के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कब की थी? 1 नवंबर 1814 में।
अब गोरखा पराजय की बात करते हैं। अब 12 मार्च 1815 को जुब्बल रियासत में अंग्रेजों ने डांगी, वजीर और प्रेमों के साथ मिलकर चौपाल में 100 गोरखाओं को हथियार डालने के लिए विवश कर दिया था। तो कहाँ पे किया था? चौपाल में किया था। चौपाल जीतने के बाद राबिनगढ़ किले पर, जिस पर जो है रणजोर सिंह थापा का कब्जा था, और रणजोर सिंह थापा कौन था? amar singh thapa का बेटा। तो अंग्रेजों ने आक्रमण किया। टीकम दास बदरी और डांगी वजीर के साथ बुशहर रियासत की सेनाओं ने अंग्रेजों के साथ मिलकर गोरखाओं को राबिनगढ़ किले से भगा दिया। तो अब पहले राबिनगढ़ किले पे इनका गोरखाओं का कब्जा हुआ करता था, तो यहाँ से भी गोरखाओं को भगा दिया। अब हिंडूर के राजा रामशरण और कहलूर के राजा के साथ मिलकर अंग्रेजों ने एक मोर्चा बनाया। तो हिंडूर के राजा किसके साथ? रामशरण के साथ। तो रामपुर कोटगढ़ में बुशहर और कुल्लू की संयुक्त सेनाओं ने सारण के टिब्बे के पास जो है गोरखाओं को हथियार डालने के लिए मजबूर कर दिया। अब amar singh thapa को रामगढ़ से भगाकर मलीन किले में शरण लेनी पड़ी। कहाँ से? रामगढ़ से भागकर मलीन किले में शरण लेनी पड़ी। और गोरखाओं का एक बहादुर सरदार और हुआ करता था भक्ति थापा। तो भक्ति थापा जो है इसकी मृत्यु हो जाती है मलीन किले में, तो इससे भी जो है गोरखाओं को भारी क्षति पहुंचती है। अब कुमायूं की हार और उसके सैनिकों की युद्ध करने की अनिच्छा से amar singh thapa ने हथियार डालने पर मजबूर हो गया था। अब मैं बताता हूँ आपको सुगौली की संधि के बारे में। तो सुगौली की संधि कब होती है? 28 नवंबर 1815 को होती है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और किसके बीच में होती है ये? amar singh thapa और ब्रिटिशों के बीच में होती है। तो amar singh thapa ने अपने और अपने पुत्र रणजोर सिंह की सम्मानजनक और सुरक्षित वापसी के लिए British major general David Ochterlony के साथ संधि पर हस्ताक्षर किए और इस संधि के अनुसार ब्रिटिशों ने गोरखाओं को अपनी निजी संपत्ति के साथ सुरक्षित नेपाल वापस जाने का रास्ता प्रदान किया था। अब 9 मार्च 1846 को लाहौर की संधि होती है। तो महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद और लाहौर की संधि के बाद सतलुज और ब्यास के क्षेत्रों पर जो है अंग्रेजों का कब्जा हो गया था। 1846 ईस्वी तक अंग्रेजों ने कांगड़ा, नूरपुर, गुलेर, जसवान, दतारपुर, मंडी, सुकेत, कुल्लू और लाहौल स्पीति को पूर्णतः अपने कब्जे में ले लिया था। यहाँ से एक ही क्वेश्चन पूछा था कि लाहौर की संधि कब होती है, तो 9 मार्च 1846 और सुगौली की संधि 28 नवंबर 1815। और सुगौली की संधि किसके बीच में होती है, तो amar singh thapa और British major general David Ochterlony के साथ होती है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल।